गावा फिरोजी की वज़े से शेहर में हुए दंगो पर ग्रह मंत्री ने चिंता वर्थ की है इस घटना में जानमाल का काफी नुकसान हुआ है हमारे संबादाता की अनुसार जब देखो खून खराबा लूट मार बॉम ब्लास्ट लगता है टीवालों के पास को अच्छी खबर है ही नहीं तब यह ठीक नहीं है दवाई भाई ले लो अब खड़े रहेंगे नाश्ता कीजिना बैठ जाए दीदी जल्दी बाहर आजाओ वरना पापा कर मंदीर जाने व मैं अर्जन से भाई साब आगे अरे तो 5last बजे वो तो पिछले मैने से मजय कहीं बार का आये परानी होगया युअंसे बदल दो ये घड़ी मेरे पिता जी ने आपको शार्दी में दी थी क्या दे आपके पिता जी तो आपको भी दिया था तो आपको भी बदल बदल कर देख गर्दन तोड़ दूंगा यह आपी का कसूर है यह शादी आपी ने करवाई थी इसलिए तो कहता हूँ खबरदार मेरी रुक्वी को कुछ कहा तो ला हाथ दे क्यों भाइसाब हथकड़ी लाया हो तेरे लिए रुक्वी ने तेरे खलाफ बहुत सारी राखिक पाば दोग्वार करें मेरी का सोचा है क्या करें हुसके अब आपस गारओं जाता हो रुक्की पोठेव फोटियों केश्रां कर लिए अब अप्नी मिट्डी के नोकरी करूंगा कि आव you वो पार्टी शार्टी का प्रोग्राम है कर नहीं इनका जनम दोन और आपकी विदाई के लिए हमने आच्छा में छोटी पार्टी रखी है एक पंद तुकाज वेरी गुड अले मेरे शेर शेर नीका भाई अगर टांग टूट जाती तो कैसे टूट जाती देसी गी का कमाल है अच्छे अच्छो को उठाया है फिर फूर जैसे बच्चे को ने उठा सकता है तुम यह कपड़े पहन के कॉलेज जाओगी क्यों इन कपड़ों में क्यों खराबी है आजकल तो सभी ऐसे कपड़े पहनते और क्या तेरी मेरी तरह वर्दी पहन करकॉलेज जाएगी बात करता है काजर बिटिया बहुत खूर सुट लग रही है अब यहीं खड़े रहना है कि डूटी पर चलना है कर दोटी जाएगी बात कर दोटी कि अब यहीं जाएगी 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 तरह तरह रहाएगी पर चलना है होट। मस्म्म होट भीर्टी के शराप पी रखी है कुछ इपकल के बैठा है उपर से कहता है कि इस देश के गैर कानुनी दंडों को तालह लगवाएगा हमारे लोबी के लोग मुझस सिखायध गरते हैं कि हम अपने आदमी को सिम की कुर्शी पर क्यों नि बिटाते कब तक बरदास्ट करना पड़ेगा स्टीम को तू सितर फुलिस आपके पीछ पड़ी है भाई मैं आप से बात कर रहा हूँ और आप इस घटिया खिलोने सकंदर ये खिलोना नहीं मौत का पैगाम है अगर तुझे कोई खो जाना तो तुझे कारे मेरी जान है यार आए ये चीफ मिनिस्टर, मैं मार दा लूँगा इसनी. रिलाक्स, बलाक्स छडे, रिलाक्स. मैं हुना थे भाई, मैं हुना? ये मेरा काम है, तेरा काम नहीं. और मेरे जीते जीत तू कोई माउथ का केलने ही कहलेगा. संजहा ना? क्या? तेसे मिल्क कुरन कि इतना नशा वरद घृएंगा की हर अबश्य तर्फ हमारे बारिगों के वह स्दाइए हूं कर भाग गया मगर हमारा सीकंदर राच करेगा मेरे प्यारे बच्चों, मुझे आज बड़ी खुशी हो रही है कि मैं आज उन्हें संबोधित कर रहा हूँ जो कल इस देश का भविश्य बनेंगे आज हमारे देश में जहां चारों तरफ दंगा, फसाद, भरष्टा चार और सांप्रदाइक्ता की आग थैली हुई है इन हालातों में हमारी जिम्मेदारी अपने बच्चों के प्रती और बढ़ जाती है मुझे दूसरे के प्रती तो आज हमारे देश का हर्प्चा, निमानदार और सब्य निश्परेंगे अरजुन, जा मेरी जगा करा हुई है आई सर्, निता होगा अभी निता, आपको नष्डीक से देखने का पोश्यों होगे जब से उजब से पाइगे हाई आज माता कीओ, है एक ए्टा कीओ, है एक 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 कीओ कि यह भी कोई जाने का तरीका है कि जाते जाते अपनी उम्र मुझे दे गए भाई साथ कि पता नहीं कितने सपने देख रखे थे कि छे महीने बचे थे रेटायर्मेंट में कि जाना मुझे था मगर भाई साथ ने जगे बदर ली है मेरी मौत अपने सर ले ली भाई साथ कि जिन्दगी का क्या भरोसा कि कभी भी किसी को कुछ भी हो सकता है कि एक भाई से बढ़कर थे वो कि सब एक जटके में मुझे तो भी भी यकीन नहीं आता कि वो अब वो कभी मेरा नाम लेकर नहीं बुलाएंगे हम लोग कभी एक साथ जूठी पर नहीं जाएंगे जो हुना है सो तो हुता ही है यह सब नसीब का खेल पता नहीं मेरे नसीब में क्या लेका है यह सारा अतंक वाद अभी रेटार्मेंट में कुछ साल बाकी है पता नहीं बचूंगा के नहीं शुप शुप बोले जी ऐसी बाते मत कीजिए भगवान पर बारुसर रखेना वह सब ठीक कर देगा पापा बस मेटे बस पाप पता है जी कुछ नहीं होगा तेरे पापा को अर्चुन ऐसे क्या देख रहा है कल तक इस कुरसी पर भाई साब बैठा करते थे हर पहल हर वक्त मेरे साथ लगता है बाइसाब की जगे कोई नहीं पर सकता जख्मा और कुरसी वक्त सब भर देता है साब यह कुरसी भी बढ़ दी गई है हाँ साब कमिशनर साब ने पंजाब पुलिस में से खास ओफिसर बुला है वो ही आपका नया पार्टनर है पंजाब पुलिस और मुंबई में दो दिन नहीं टिकने वाला वैसे आपके पंजाब के ओफिसर हैं कहाँ लसी भी ने गए यह देखे लिए जेवेर कॉलेज में जेवेर कॉलेज में ड्रग पेडलर को कॉलेज के सेकुरूटी ने पकड़ा द्रग पेडलर ने उने मार कर पूरे कॉलेज में दह्षए ठला दी कारफिर स्टूडेंस को अपने कभजे में कर लिया पोलिस को चारों तरफ से खेर लिया रिय स्टूडेंसותटों खुआँ पुरिप नोग पुलिटी तो पुलिटा वोजए श्कावे अप्री वाकर ने हमारे करता हूँ मैं तुम्हें आखरी मौका देता हूँ तुम लोग यहां से बच कर किसी बेसुरत में नहीं जा सकते मैं तुम्हें आखरी मौका देता हूँ मैं तुम्हें आखरी मौका देता हूँ कि झाल में तुम्हें मैं तुम्हें तुम्हें देता हूँ फिलाएव खिलिगक विलाएव जड़े ? यह पुदधर बन्न को ली माटवा! तुक्षा वन्न ये लड़की जानते जाएगी जाने दे मैं आखिली बार ही सुन लिया था तेरे चेहरे पे मुझे मौत दिखाई दे रही है हुए हाथ क्यों काम रहे हैं हध्यार दिखाने से कुछ नहीं होगा तेरे पास सिर्फ तीन रास्ते हैं पहला तु आपने आपको मेरे हवाले कर दे तो मैं तुछे इतना मारूंगा कि तू वेसे ही मर चाहएगा तीसरा तू यहां से नीचे चलांग मारते हैं ज्यादा से ज्यादा तेरे हाथ पे टूट जाएंगे यहां तो यह करते हैं कोड़िबाबा कुड़कुम्बा तुमने उस पर गोली क्यों चलाई है यह आपके सिनेर ओफिसार है और जून सी तुम तो उसे पकड़ चुके थे पताया वो जिंदगी पर चल नहीं पाएगा मैं भी यही चाहता था, कि वो जिन्दगी पर याद रखे, कि जुर्म करने का अंजाम क्या होता है दिस इस नॉट दुवे, यह तरीका गलत है भाई मेरा तो यही तरीका है, मैं शहर में चोर पुलीस का खेल कहलने नहीं आया जुर्म वो बेमारी है, जिसका इलाज मैं है कलका चोकरा पता नहीं अपने को क्या समझता है खुद भी मरेगा और मुझे भी मरवाएगा, पागल है पागल मैं पागल हो जाओंगी निश्या किसी हीरो ने किसी फिल्म में अपनी हीरो इनको भी ऐसे नहीं बचाया, को जैस्यों से मुझे बचाया ओके बाबा, ओके, हीस टू मच, हीस माई हीरो बड़ा आपने आपको हीरो समझता है पुलिस में सिरफ दलेरी से काम नहीं चलता, अकल की भी ज़रूरत पड़ती है इस में ड्रीम मन, हीस माई हीरो तुझी पता है, जब उसे मेरा हाथ पकड़ा रहा तो मेरे पूरे जिसम में बिजली जाड गई हुची जी जी जीजी उपर नीचे आगे पीछे खुद के तो कोई आगे पिछे है नहीं, मगर दूसरों को तो भी भी बच्चे हैं, खुद भी मरेगा और दूसरों को भी मरवाएगा, या वाँ, ए चुप क्या हो, या राहूल ये बापा को क्या हो गया है यार, I think it's professional jealousy, हाँ, रासकल, लगी रासकल, पजकर अश्यारा, किषे, किषे सबर सेकंदर, सबर राक, उसकी किसमत अच्छी थी भाई जो बच गया, लेकिन मैं अगली बार से, कभी-कभी किसमत मौत से पहले पहुंच आती है, लेकिन इस बार मैं किसमत कभी मौका नहीं दूगा, मौत इस बर्सी दे, उसके हाथों में होगी स्टॉप जी वो सीम से आपका पोन रहे गया स्क्यूज मी, आपका पोन, ओ, थैंक यू जी करके हाथो क्या ने आपका गया कर। जी करोड़ ला इसके हाथों में जी कर्वाने में हो तॉप तॉप जी का डेक अबसभ घए जी कर दो, और हदए जी कर दो चस्यू़ सब्सक्राइब एक अधिन पुछ पांच लोग थे सर और अमारा एक आदमी सीम साब कार में ड्रैवर के साथ बैठा था जो ब्लास्ट में बारा गया यह सब कैसे हुआ यही तो समझ में नहीं आया सर हमारी तरब से कोई देल नहीं थी प्रशंथ सर यह जितने लोग माझूद सबको राउंडब करो और सबका बयान लो यह सर पूछताश करके हम अपना टाइम वेस करें अर्जुन सिंग जी करने माला तो अपना काम करके चला गया तो आपके सवालों का जवाब देने के लिए थोड़ियां बैठा होगा देखो यह तुमारा शहर नहीं मुंबई है य इससे पूछताच कर रहे हो वो किसी वी आईपी का साला है यहां तो अगर एक कॉंसरिबल से गलती हो जाए तो पुलिस कमिशनर का तबादला हो जाता है मेरे तरीके थोड़े अलग हैं अलग क्यों है क्यों आपने क्या कोई कानून की दूसरी किताबें पड़ी हुई है कि मतलब अपना निकालता हूं मैं चोर से भाई के खेल में यकीन नहीं करता हूं मैं मुझरिम को पकड़ता हूं जंगल में छोड़ देता हूं मुझरिम को जंगल में भागने की अजादी है और मुझे शूट करने की यानि फेक एंकांटर एंकांटर फेक होता है बगर मेरी तो तुम उने माठ डलते हो कैंसर को खतम करना हो तो उनके कीडों को मानना पड़ता है अगर उनकी नों की सहत का ख्याल रखेंगे तो मरीज मुर जाएगा हमारे सोर्सेस का कहना है कि गावा फिरोजी शहर में ही है मगर वो कहा है और उसका अगला कदम क्या होगा इसका हम सिर्फ अंदाजाई ही लगा सकते हैं सर उसका भाई सिकंदर भी इसी शहर में है गावा फिरोजी जो भी करेगा सिकंदर की मदद से करेगा सकंदर पर हाथ नहीं डाल सकते अर्जुन संग क्योंकि उसका सारा बिजनेस एकदम कानूनी है हलाकि हम जानते हैं कि सिकंदर का चेहरा गावा फिरोजी की शराफत का नकाब है यहां बैठे जग क्यों मार रहे हैं जग मार रहे हैं मैं कुछ समझा नहीं आफिसर इनके शहर म में चीफ मिनिस्टर सहाब की आत्मा की शांती के लिए दो मिनिट का मोन रखकर अपने अपने घर चले जाना चाहिए और जो लोग शादी चुदा है वो अपने बीबियों के काम में हाथ बटा है और जो लोग नहीं है वो अपने लिए बीबियां डूनने है अजाते पतर तूत हो गया करन सिंग तुम्हें सीनियर अफसरों के सामने ऐसी भाषा इस्तिमाल करने के लिए मैक मैं से माफी मांगने चाहिए मेरे माफी मांगने से अगर गावा फिरोजी और सिकंदर को पकड़ने में मदद मिल सकती है तो फे ठीक है I'm sorry आप समझते हैं कि गावा फिर झेनरी और क्या चाहिए हमें तर इनमें ऐसी कोई चीज नहीं जिसे गावा फिरोजी और सिकंदर पैसे की हमदद से करिद न सकें सरह म जितनी महनत अपनी काम्यावी के भाँने में करते हैं अगर उतनी ही मेहनत हम अपनी काम्यावी के लिए करें तो हमें भाँने कि कोई जरूरत नहीं पड़ेगी क reckless तुमहार जारे हो मढ़ने की जरूरत है साए अगर हम लोग हद से बाहर नहीं जाएंगे तो हमारे देश का अमन्चाण सरहत के बाहर बैठे गावा फिरोजी जैसे लोगों के हाथों में रहेगा हमारे हाथों में नहीं Sir, अपनी धूटी कैसे करनी है? इसका सबक हमें उन लोगों से लेने की जरूरत नहीं है, जो अभी नए आया है और जो अभी यहां के हालाद से वाकिप भी नहीं है Duty clerk करते हैं, Sir सिपाही अपनी जान की बाजी लगाते है हालाद कोई नए नहीं है और Gawa Firozi कोई पहला terrorist नहीं है किसी भी terrorist को पकरने के लिए duty नहीं जनून की जरूरत है जनून जिसमें चाह जान भी चली जारे Sir, आप Gawa Firozi का case मुझे दीजिए चंद दिनों में Gawa Firozi को आपके सामने जिन्दा या मुर्दा हासिर करूँगा और नहीं कर सके तो, आज से गावा फिरोजी केस की फाइल मैं तुम्हें सौबता हूँ. इस केस में अर्जुन सिंग तुम्हारे पार्टनर हो. सेर, तुम्हें मालूम है गावा फिरोजी कितना खतरनाक है? तुम्हें खुदकुशी करने का इतना शौक है तो पर पुलिस में क्यों बढ़ती हुए पुलिस से बाहर रहके भी खुदकुशी कर सकते हो देखो तुम्हारा तो कोई आगे पीछे है नहीं लेकिन मेरा परिवार है, मेरी जिम्मेदारिया है तुम गावा फिरोजी को समझते क्या हो, गाउं का चोड डिकैत, वो कोई लाठी तमंचे वाला गुंडा मवाली नहीं है वो तो अखवार वखवार पढ़ते हो या नहीं पता नहीं तुम्हारे शहर में अखवार पहुचता भी है या नहीं एक बात गौर से सुन लो, गावा फिरोजी का पीछा करना अपनी मौत का पीछा करना है मैं अपनी मौत का पीछा नहीं कर रहा हूं, मौत गावा फिरोजी का पीछा कर रही है मैं गावा फिरोजी की मौत हूँ, ओके? कुच एक बपस भाइ यह पुछे साव गए कुच भाह। कुच अप्रड़ इसन वादी और हम और बहुत है जो आवे में लुणी आवे है यह बये मांट नहीज बुब ट पाँड़ बिल अवान है का अपिया कुछ नहीं हम बिल डेचुक है सनन तो क्लब 2000 हो तो क्या थे कम से एसे तम हैं आफ सील già कन् आथ हूं जयानतों में कोन हूं जयानतों य। दूड़ित में एक थे modes में बैप ट्याफ य।igorत ön करोटी पिर छोड़िजीा मेलेगा किसी नहीर आकिसी मॉर पर बाल worthwhile मैं पेरी बार इस तरह की क्लब में आरही हूँ अगर पापा को पता जागया तो मेरी ड्रेस कैसी लगड़ी है? मेरी ड्रेस कैसी लगड़ी है? इस पापा को ना पता चले देख निशा, वो लड़की कैसे पागलो की तरह डांस कर रही है? Excuse me मैं अभी आरही हूँ मैं अभी आरही हूँ नहीं मैं द्रिंक नहीं पीती मैं द्रिंक तो यहाँ, दिकर नहीं पीतो ता की पीतो ता तूगा चाहाँ I missed you कैसी रही तुमारी फ्लाइट? कोई, टेंशन? टेंशन? तेंशन? तुमारे आदमी एरपोर्ट से ही सामान ले गए थे गुड़ रियली गुड़ सिकंदर जानते हूँ मैं हर बार तुमार लिए सामान लाती हूँ मेरे साथ की सारी होस्टिस पूछती है तुम किसके लिए इतनी शॉपिंग करती हो फिर तुमने क्या कहा अपनी जिंदगी के लिए एक अजीब सा डर लगा रहता है पता नहीं क्यों आखिर इन वैक्स में होता क्या है महबबत का लशा तुम नहीं समझोगी मैं नहीं जानते मैं जो कर रही हूँ वो सही है या गलत मादर जो भी कर रही हूँ सिर्फ तुम्हारे प्यार की खातर आलाव यू आलाव यू टू सर यस सर वनीचे ACP करन ओके तुम बेसमेंट में से सामान क्लिया करो राइट सर मैं तुम्हारे मैं तुम्हारे मैं कैसी लग नहीं हूँ योजिंग करन ने मुझे नोटिस किया रॉबिश इस्क्योज हुआ यादे आप नुछे बिले थे कॉलेज में कॉलेज में जब मुझे पहचाना नहीं पहचाना नहीं याथ है उस नंना आप क्वे सो ने द furnace मैं जह नहीं वामा गुंदै तर्त मैं क्वे घर दीक एक अपनि कॉलेज में घंड़ I'm Arjun Singh's papa, no Arjun Singh is my daughter, no no, I'm Kajal, I'm Arjun Singh's daughter, nice to meet you same huh drink drink oh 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 please papa okay bye thank you same Same oh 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 गौवाज अब होईे शी-बी कर रनसिंग ने अचानक डाज में धालमार्दी और हमारा 15 करओ का माल करों हमारे शे आदमी में माले गए सर ऑप अर यू श्मार बड़ी मुश्क्रण से चांदा सक्रायां है नäg है यह है कि everyone माल साजा किम के पिरिकान! यह खुनकारन मुझे कुछ जादे पसने है यह इसी प्रिटकन को ने? मैं आ कम इन फादर? यह जा कम इन प्लीज सम डोनेशन फोर दे किद्स इतनी सारी रकम? मैं एसी पी करन सिंग हूँ यह इनाम की रकम है जो हम पुलीस वालों को मुझरिमों को पकड़ने से मिलती है थैंक यू माई सन गाट का काम करने का तरीका भी बड़ा मिस्टीरियस है अब दिखो ना पच्चों के लिए किताबें खरीदने के लिए कुछ पैसे कम पड़ रहे थे इस्कीज मी फादर तुमने पूरे कर दिये ओ तुमने खरीदने के लिए अब भी बड़्दे शन थैंक यू फादर गॉड ब्लेस्यू माई चाइल अब भी बड़्दे गॉड ब्लेस्यू थैंक यू सर यह कवीर है अच्वली मैं नहीं जानता इसका बड़्डे क्या है दरसल छे साल पहले आज ही के दिन यह हमें एक गार्वेज बॉक्स में पड़ा हुआ मिला था और मैं इसे यह ले आया एक अनात को जिन्दगी मिल जाए उस अच्छा और क्या हो सकता है यह राइट सुन यू लाइक दिस तेड़ी तेड़ी से क्या होना यार यहां पे टेड़ी घर में डाड़ी काश वो आ जाए मैं हो जाओंगी रेड़ी तेड़ी मेरा ही रोड़ी मेरा ही रोड़ी अरे ऐसी नाचती रहेगी ना जिंदेगी भर कुवारी रजाएगी गो टेल हैं यह लाव हैं अच्छा तेनु के नहीं दस्या मेरा ही रोड़ी है अब प्रॉब्लम है प्रॉब्लम प्रॉब्लम तो हर जग है उपर प्रॉब्लम है नीचे प्रॉब्लम है इधर प्रॉब्लम इधर प्रॉब्लम है तो मैं क्या कर सकता हूं प्लीज मेरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है तो actually मैं आपसे कहना जाती हूँ, भो.. मतलब क्या रहे? मतलब, haven मेरी एक फ्रेंड निशा. वो मुठ से कह रही थी, मैं.. मैं.. Hmm.. मैं आपसे कैसे कह हूँ? कि मैं आपसे प्यार करती हूँ? मैं आपसे बच्छो कि इमाहें। नहीं। You know she loves you But you know you really got a problem Hey what problem Everywhere there is a problem with the commence to be a problem with the regress to be a commissioner Everywhere problem Conservation, communication, contribution, composition, competition and I have got constipation Very good problem But you are from that? Thana? I am from Interpol All Polar is over You know the problem? I know the problem अबसकर अपना रामा नहीं तो मारूँ तरको मुझे मार कर क्या मिलेगा उसा का शिपिंग कॉर्परेशन के गुडाउन में इतना असला और बारुत पड़ा हुआ है जरा से भी देर हो जाया तो देश की हजारों मासुम जयान से जाएंगी उसा का शिपिंग कॉर्परेशन बिटर डाउन करो टैक्सी फिर मिलेगा किसी न किसी वोल पर को ना प्यार है कि अ देखो बिना सर्च वारंट के हम अंदर नहीं जा सकते हैं अगर हम सर्च वारंट का इंतजार करेंगे न तो गोडाउन में जो हत्यार पड़े हैं वो पूरे देश में बढ़ जाएंगी और हजारों की हत्या हो जाएगी वो बोड देख रहे हो लिखा है प्राइवेट प् घबराइए मत आपको फांसी नहीं होगी ना तो मैं खुद कानून तोड़ूंगा और ना किसी को तोड़ने दूगा सच बताइए आप किस बात से डरते हैं मैं मैं क्यो डरूंगा मैं तो कानून की बात कर रहा था अगर पुलीस वाले ही कानून तोड़ने लगे तो फिर ह कानून की हिफाज़त की बात कर रहे हैं एक पुलीस मैन की जिन्दगी की बात कीजिए पुलीस वालों का काम सिर्फ डूटी निभाना नहीं होता डूटी उनके लिए एक मिशन होती है क्या होतली दिया हमने पुलीस वोस जॉइन करने से पहले लगता हूँ सौगन आपने स पालन करूँगा ठीक है हम लोग अंदर जाएंगे लेकिन मेरी एक शर्त है जब तक मैं न कहूँ कोई खुन खराबा नहीं होगा जी और तुम गोली नहीं चलाओगे अर्जुन से जी मैं आपकी बात समझ के हैं चलें कि अर्ण था यार नहीं होगा जार्ण से खंदरे जवीज कि अर्ण झाल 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 आखिर क्या हदिल कर लिया हमने अब जब इंक्वारी शुरू होगी तो पता चलेगा ये गोडाउन किसी और के नाम है और वो चंद पैसों के लिए जेल जाने के लिए वे तैयार है इस शहर में अपराद की ऐसी घंवनी दुनिया बसी है जिसके उपर बहुत बड़ी हस्तियों का साया है हम चाहकर भी उनका कुछ नहीं बिगार सकते मैं कट्रोल रूमें फोन करके गुराउन सील करवा देता हू बच्ट जाने है जिए प्राप कर लोका कर लाख भाद कर अब्रणै अब्राप कर देता है का रुप अपर पर दोस्तियों कर देता है का दोस्तियों कर देख बमार्षण हम चाहा कर भी उनका कुछ नहीं बिगाड सकते ना पर उनके दिल पर थोड़ी सी चोड़ तो पहुचा सकते हैं उस हराम खोर ने हमारे इतने गोदाम जला दिये करोनों का नुखसान कर दिया और आप किस बात के अंजार कर रहे हो भाई खेल को और मज़े-दार बनाने का शिकार का मज़ा तब ही आता है जब हो चल से पकड़ में जिन्दगी में करन जैसा शिकार बड़ी मुष्किल से मिलता ए से उडने दो से जितना हुंचा उटेगा उतना उसे नीचे गिराने में मज़ा आए से अंदर कहीं इतना उपर न ऊड़ जाए कि आपके हाथ से निकल जाए माउच से कोई उपर नहीं उड़ सकता से कंदर अगर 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 पर तैंक यू अगर नगरी क्या हृँ जी उड़ा प्राम जी तुछ ने जाए अज कुछ ने अज कुछ ऑगा सुबहा सिन मेरे बैयाख फटक रही थिए उद्यू अगरी आए तेंक यू यह कौन नमस्ते जी नमस्ते यही करन सिंग तुक्तिक पूँए अबने निपकान के अच्छा जाहे उस्ट से लिए अरश गया है प्रजा नहीं पाईगा अभी ज्वार आपे अच्छीं कि अच्छेलिंबाई भा लिए अच्छीं टोन करते हैं अच्छेल नहीं आओ मेरे दिल में आओ ओ राहुली सो क्यूट मेटे लोग कप्रे बदलो तुमारे कप्रे भीग गया ना मैं सुकातर प्रेस कर वा लेती हूं चेंज में कहां वहां है बातर यह मेरे बेटी है काजल यह वहां थे आज़े आज़े ना आज़े आज़े लिए आज़े अब राइट चॉइस बेवी है अब प्रश्व उसे मेरा कुर्ता पजामा देने की क्या जरूरती तो फिर क्या मैं उसे अपनी साडी दे देती अब भी है यह दिने से काटे हुए क्यों है पापा अपने रिटार्मेंट के दिन रोज गिन-गिन की काटते हैं ओ यह दाल तो बाके बहुत स्वाद है वेरी टेस्टी यह आपने धाई बड़े तो लिया ही नहीं तो क्या हुआ बनाया नहीं यह दो कर रहे हो ना ऐसे मेरी मॉमा बहुत अच्छा खाना बनाती है यह लो यह क्या बेटे खाते वे हात नहीं रोखते अब शकन होता है तुमने पनी तो लिया ही नी आप पानी पीलीजीए ना आपके लिएस्ट्रूम में विष्टा कीजीए ना अपना राऊल्ए अब बहुत अच्छा माची में जाता हूँ जाता हो नहीं कि तयाता हूँ प्लाव पर आता हो केते और आती रहे ना? हाँ जी अखुश रहो बाई राहूल बाई बड़ी ऐसा नहीं हो सकता कि आप पापा को रोज चोड़ने आप हो सकता है पर तुम्हारे पापा की सिर्फ दो ही टांगे है ना? हर रोज तो नहीं तोड़ सकते है? हो यहाँ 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 हुआ हुआ हह यह हुआ हुआ यह कि उख उखर लुग हुख और चल्ग करें ओरी है तो बमखरा उम करें हाया म तर पना करें उिफ ए लाक उता है करेंऄ करेंऄ तौ अटल सब फसे कम करेंग यूजय पहलो झाल से ले लाँ ही लो यू है कर दिए पनका हृश्मृट एप ही लग ही लग, अबता हृश्मृप मृप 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 झाल का लग उता रशे कि लुट कह अबता है प्रुट फिर यह लग और लोत होत और दूत वोत अपसор वोत वोत यह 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 ओら ग slब यह लटता है, वह दो! कर नथ करन! करण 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 साब जी जब तक होश नहीं आ जाता मैं कुछ नहीं कह सकता टॉक्टर साब प्लीज मेरे करण को बचा लीजे तॉक्टर तॉक्टर कि गौड़ परोसर रखो तुम्हार साथ बुरा नहीं करेगा सब ठीक हो जाएगा एसी पी करण सेंग का कुछ पता चला अभी तक कुछ पता नहीं चला पुलिस चारोत और फोने डून रही है जैसे कुछ मैसेज मिलेगा मैं आपको पॉन कर चाहिए और का चल काजल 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 अगर तुम्हें कुछ हो जाता ना तो मैं भी अपनी जाएगा सेम है अरे सेम है अरे तो इनी की दुआओं का फ्लेम है जो मिल गया है तुछको सिंदेगे का निया फ्रेम है जल्दी से आई लव यू बोल डालो यही तो करक्टेम है अलब यू कि अगर वाड़ी आगया है उतर के सचुर का आश्क्रवाद लिए अरे तुम्हारे प्यार में सचुर का क्या कसूर समझे क्या हुजूर उक्या पाज़ा है उके बाइं चब कभी बोउफ्रेंद अपनी गर्फिंड को घर चोड़ने आता है तो क्या ओके बाइं तो फिर तुमने कभी इंग्लिश पिक्टर नहीं देखी है डिए गये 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 अरे क्यों टाकर उप्य कर गर्यान कि जब के तूम क्या मानुस कि बोलती कुछ हैं तुम करता कुछ है अरे दिल का सोधा है कर डालने का वैने तो माउथ के साथ सब्दा किया थे बच कैसे गया साला लगता अच्छे नसल का शिकार बड़ा मसा का खेलने का आप बहुत खतरनाक खेल खेल रहो भाई चोटे खतरनाक उसके लिए है अपने लिए नहीं मुझे इस खेल का अंजाम मालूम है खबरदार हैंगा करन से मिली तो आखिर मेरा कुसूर ही कहा पापा आई लॉब है फ्या आप बिना एवई अखर क्या बुराई है करन में तुम समझती हो मैं काजल का तुष्मन हूँ पर करन तो अच्छा लड़का है करन से काजल की शादी करन से इसकी शादी खुदकुशी होगी वह पुलिस वाला है काजल पहरी लड़की नहीं होगी जो एक लिस वाले से कि शृटूगा या नहीं वो जीती जाकती मौत है कि जिसे अपनी जिंदगी की कोई परवां पर लगाँ तो आप अपनी डर के लिए काजल की खुशी चीन लेना चाथे हो रुखमनी तुम समझती क्यों नहीं तुम चाहती हो मैं अपनी बेटी को विद्वा होने का आशीर करें तुम किखमार् सकते हॸब दूसरे बचो की तरह तुम भी मार शकते ह। ज़ते को अगर तुम किख्रु अल्याख। नो भाईया, I can't You have to kick, Kabir I can't, भाईया, I can't You have to kick No, भाईया, I can't चलो, come on, kick No You have to kick No, भाईया, I can't You can do it I will kick, नहीं मार सेथा Come on, Kabir, you can do it Come on, kick तुम यहाँ? जी हाँ मैं जानती हो तुमहर संडे को आपाश्रम के बच्चों के साथ खेलने आते हो Karan, एक बात कुछू तुमने उस बच्चे को किक मारने के लिए इतने जबरदस्ती क्यों की उसका होसला बढ़ाने के लिए उसकी जिन्दगी में जब भी उसका होसला पस्त होगा उसे यह किक याद आएगी उसे याद आजाएगा कि वो सब कुछ कर सकता है एक अपाहिज नहीं है मेरी तरह मतलब जिस दिन मेरे माता-पिता मुझे छोड़ के चले गए मेरे जीने का होसला तूट गया एक अपाहिज की तरह मेरे बाबा एक पुलीस ओफिसर थे उनका सबना था कि मैं एक एथलीप बनो जब मैं गोल्ड मेडल जीत कर लाया वो देखने के लिए जिन्दा नहीं थे मेरे माता-पिता को किसी मुझरिम ने माँ डाला था मैंने पुलीस फोस जॉइन किया उस हत्यारे की तलाश में जो नफरत मेरे दिल में मुझरिमों के लिए है वो मेरे माता-पिता के प्यार से चन्मी है तुम्हे पता है करन पापा को बिलकुल अच्छा नहीं लगता जब मैं तुमसे मिलती हूं वो चाहते है मैं तुमसे दूर रहूं लेकिन आई डूंट कैर वो ठीकी तो कहते हैं तुम्हे तो मेरे साय से भी तूर रहना चाहिए एक्स्क्यूज मी तुम हो किसकी साइट पे मेरी या पापा की आप कुछ बोलत क्यों नहीं हो अच्छा कुछ मत बोले आई लवी बोल तो सेम है आई लव यू भी नहीं बोल सकते बुद्धू करें यह पुलिस टेशन है के रेलवे स्टेशन जिसे देखो चला रहा है तुमको बहरामबाडी बेजा दाना कंप्लेंट एटेंट करने क्या हुआ उसका लेकिन सर मैं तो छुटी पे था आजी आया हूँ नायका है किटनेपिंग यह तो लड़की को अगवा करने का केस है और तुम इसे ऐसे ले जा रहे थे जैसे दुले को शादी के मंडप में ले जाते हैं इसे तो हतकडी पेडियां डालकर डंडे मारकर घसीटते हुए लेकर जाना चाहिए तब इसे पता चलेगा किटनेपिंग क्या होती है मैंने कोई जुर्म नहीं किया सर मैं उसे प्यार करता हूं और अपना घर बसाना जाता हूं और बसाने के लिए मां बापके घरते बगा करने जाएगा तुमी सर यह गयर कानूनी है सर कानूनी मेरे को कानून सिखाता है मेरे का मेरे तो गानून सिखाता है यह क्या कर रहे हैं आप मैं अपनी ट्यूटी कर रहा हूं आप अपनी ड्यूटी नहीं कर रहे है आप मेरा गुसाएश लड़के पो उतार रहे हैं वाई, टेल मी वाई, हाँ, आपने केस देखा ना, आपको अची तरे से मालूम है कि यह लड़का बेकुसूर है, तो फिर आप अपना गुसा मुझपर उतारी ने मुझपर, हिट मी, इससे मार कर आप इसके दिल में कानून के लिए नफरत पैदा कर रहे हैं, इससे मार कर ना तुम्हारे माबाग, ना कानून, येस, ओके, don't worry, I will be there, yes, okay, fine, sir, okay. इंस्पेक्टर, तुमने उस आदमें को पेना चेक है क्यों जाने दिया, सर, आप इने नहीं जानते, ये हमारे शेर के जाने माने बिजनेसमेन, पिस्टर सिकंदर है, करी तु सीम साब के पार्टी के खास मेहमान है, इनकी सेक्योर्डी चेक करना तो तौहीन होगी, सर, आच्छा, तो ऐसे खास मेहमान से जान पे जान करने ही पड़ेगी, हलो, है वी मैध बिफोर, क्या पहले हैं मिल चुके है, जो एक बार मुझे मिलता है, वो कभी भूलता नहीं, आप जैसे इतने लोग मुझे मिलते हैं, कि सब को याद रखना में जरूरी नहीं समझता, आप जैसे लोग दुआ करते हैं, कि मुझे से कभी मुलाकात ना हो, अपनी सेहत का ख्याल रखें मिस्टर, इस शहर की आब हवा आप जैसे लोगों के लिए ठीक नहीं है, मैं अपनी सेहत की गुलियां अपने साथ रखता हूं, पर कि इतना है कि वो मुझे नहीं दूसरों को खाने पड़ती हैं, इनी प्रोब्लम सिकंदर, भीतर आपका इंतजार हो रहा है, ओफिसर, टेक और पोजिशन, ओके सेहम साब, आप चलिए मैं अभी आया, ओके, ठीक है, तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा तो लग गया होगा, ये तमाम पावर वाले लोग मेरे साथ हैं, सिकंदर, जिस दिन मेरा हाथ तुझ पे पढ़ गया, तब ये तमाम पावर वाले लोग भी तुझे पचा नहीं पाएंगे, तुम मुझे छू भी नहीं सकते, यू कान टच मे, मैं तुझे छूने नहीं, मिठी में मिलाने आया हूँ, जमीन के दो गज नीचे रहने वाले किड़ों से मेरा वादा है, कि मैं कावा फिरोजी और सिकंदर को बहुत जलतन की खुराक बनाओगा, अच्छा सपना है, देखते रहो, मैं सपने नहीं देखता, खुद एक बुरा सपना हूँ, क्या बात है, बड़ी घबरायवी से लग रही है, मुझे तेरी मदद की जरूवत है, क्या हुआ, मैं जीना चाहती हूँ, काजल, मैं मरना नहीं चाहती, क्या पाग्लों जैसी बात ये, मुझे डर लग रहा है काजल, कही कुछ होना जाए, ते खबराने की कोई बात नहीं है, हमद से काम ले यार, मैं अभी तेरे घर आती हूँ, फिर हम दोनों पापा के पास जाएंगे, यूनो ना, पापा इसन पुलीस, कोई ना कोई रास्ता वो निकाल ही लेंगे, थैंक यू, काजल, थैंक यू, है, चुप, यू इडिएट, जिस वेट मैं आती हूँ, हाई हनी, कहीं जारी यो क्या? लीव मी, जिस लीव मे अलोन! I can't live without you honey, I love you, I really love you honey, I love you, बर्शिट, तुम मुझसे प्यार नहीं करते हैं, बल्कि, यू, सिर्फ एक चीज की तरह इस्तेमाल कर रह हो! What is this? सिर्फ एक चीज! What do you mean by इस्तेमाल करता रह हो? Come on honey, let's have fun! Don't judge me! Don't! मैंने सूचा था, शायद मेरा प्यार तुम्हें बदल देगा, शायद मेरे लिए तुम अपने रास्ते बदल दोगे! God the shit! प्यार व्यार! I don't believe in all this! Just, just forget it! तुम भूल गए ना? मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ? अरे? अभी तक उस गंदगी को तुमने गिरवाया नहीं? Okay, हम आज ही तुम्हारे आवोशन करवाय देजाएं नहीं! यह मेरे लिए गंदगी नहीं है! तुम मुझसे प्यार करते हो ना? मेरे लिए ना सही! इस बच्चे के लिए मुझसे शादी कर लो! अगर इसी तरह में हर उस रड़की से शादी करने लगा बोल! क्या खरद लेकी वर्णा? बोल! मैं चिक शिक के तुम्हारे बारे पे चारी दुनिया को पता दूँगी! क्या? सिकंदर की दुनिया वन बे स्ट्रीट है इसमें लड़की आ तो सकती है लेकिन वापस जा नहीं सकती कहा जाना है तुम्हे हम बेज़ेंगे आयला के वहोगा बोला थाना बहुत जल्दी तीना जाने की मना किया था कि कहीं नहीं जाने का कर दो कि वाई व तो कर दो कर दो झाले लजगा, प्रिर्वार प्रागि इस और यह लाओए लगक, जब अखवगाना कपकड़ा, ऱलके बाहो इस और इस और है, लग जया वपकड़ाना हजए एला इस और देस और बगक, इस और लगति और बगाना डर मेश्ष्टी करे लगक लगेल, इस और दो लुगाडना पूरा हो जाए तर लाश को पोस्ट मॉर्टम के लिए ले जो सर नीचे एंबुलेंस आ गई है इंस्पेक्टर कदम को चार्ज दे दू पापा ने शाइड गबराओ नहीं बेटे जो कुछ तुम्हे याद है इतमे नान से बताओ it excuse me sir लाश के पास से हमें इसकी सिर्रेज मिलि आंइए ड्रक के से लगता है इस भ्रैंसती के प्रओ आख वरि हम बढ़के ने किह ज़िए थी नहीं पापा मुझे पता है निशा नहीं लेती थी अच्छा थीक है तुम खर जाओ अगर ज़रूद पड़ेगी मैं तुम्हें बुलवा लूँगा मैं यहां की कारवाई खत्म करके फिर आता हूँ तुम ठीक है रही हो काजल निशा ने ड्रग्स खुद नहीं लिये क्योंकि सुरिंज का निशान उसके गले पे था काजल जब तुमने उसे फोन पर बात की तो उसने कुछ तो कहा होगा वह बहुत डरी हुई थी उसने मुझे जल्दी आने को कहा लेकिन मैं उसे कोई खत्रा था किस से कोई नाम कोई पहचान मुझे नहीं पता काजल लेको तुम यह कही बार आ चुकी लिए इसलिए गौर से सोचो तुमने कुछ ऐसी कुछ अजीब सी चीज देखियों जिसे त तुमने कातल को देखा है नहीं मैं इतनी जल्दी में थी कि ठीक सब्सका चहरा नहीं देख नहीं तुम इस केस की चछमदीद गवाद नहीं लेकिन मैं तुम अभी तक घर क्यों गई गर जओ झाओ काजल निशा के कि चछमदीद गवाद अरजुन सिंग जी तुमारा दिम काजल क्या तुमने कतल होते हुए देखा है इसने कतल नहीं देखा लेकिन कातल को लिफ्ट से निकलता हुए जरूर देखा है किया तुमने कातिल का चेरा देखा है नहीं पापा तो फिर ये चश्मदीद गवा कैसे बन गई इससे गवाई देने की जरूरत नहीं हमें जूटी खबर मीडिया में फेला देंगे कि पुलीस के पास का चश्मदीद गवा है तुम्हारे शहर में पुलीस वहले कौन सी पड़ी है जो साड़ी पुलीस ने पड़ी है आप खुद सोच लीजिए तो तुम मेरी बेटी को बली का बक्रा बनाना चाहते हो ताके खबर पढ़के कातिल इसके पीछे लग जाए और तुम उसे पकड़ लो इसका मतलब हम दोनों ने एक ही किता पड़ी है नहीं इसका म आप खोलना बिना मुझसे पूछे जावब क्या निश्या का मुडर हुआ था हाँ उसे ड्रक का ओवर्डोस खुद नहीं लिया था कोई और था जिसने उसकी गर्दन पर सूई लगा कर उसे ओवर्डोस दिया जाहरा कि यह वही शक्स है जिसके बच्चे की वह महा बनने वाली थी ओ माइगाड निश्या प्रेगनन थी हाँ पोस्मॉटम की रिपोर्ट से जाहर है केशी उस प्रेगनन मैं जीना चाहती हूं काजल मैं मरने नहीं चाहती इसलिए उसने मुझे फोन करके अपनी मदद के लिए बुलाया था उसे अपनी जान का खत्रा था अब उसे किसी की मदद की जरूरत नहीं उसका खुनी आज भी आजाद घुम रहा है शायद फिर किसी नीशा को अपनी हवस का शिकार बनाने की तैयारी कर लाओगा नहीं करन मैं गवाही देने के लिए तयार हूँ जिस तरह जैसे भी तुम का हो मगर तुम्हारे पापा तुम्हें गवाह नहीं बनने देगे मैं जानती हूं लेकिन करन शादी से पहले टेक लड़की पर उसके पिता का हक होता है ना उसे उनकी मर्जी से चलना पड़ता है लेकिन शादी के बाद शादी के बाद उसके पती का हक होता है करन मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूं और तुम्हारी इस लड़ाई का हिस्सा बनना चाहते हूं और वैसे भी मैं बालिक हूं ओल्ड अनफ टुमेक माइवन डिसिशन्स बस तुम एक बार मुझ से पूछ कर तो देखो अगर आप इस शादी में नहीं चाहेंगे तो कन्यादान कौन करेगा मुझे अफसोस है रुकमनी कि तुम भी काजल के इस बच्पने में उसका साथ देना चाहती हो नहीं यह शुरुआत है एक अंत की और मैं इस बरबादी का कवा नहीं बनना चाहता हूं अगर यह शादी होगी तो मेरे बिना होगी आओ बेटी एक्स्कूज मी हैपी मेरे लाइफ टैक्सी तयार है मिटे डाउन है ओके हानी मून यह अगर लेकिन आज से तुम्हारा नहीं हमारा करें मैंने अपने में सचा था यह सब कुछ अचानक हो जाएगा आप है कर अवारी शादी हो गई हमारी शादी हो गई है अच्छा एक बात बता बैब कुल वैसे बीवी हूं जैसा तुमने सोचा था या उससे बहतर पहतर ना इस जैसे और कोई दूसरी नहीं हो सकती करन मजाक में भी मत कहना मैं जंदगी में सब कुछ बाट सकती हूं अब तुम्हेरी हो सिर्फ मेरे यह क्या क्या सगंदर तो ने अरे यह क्या सगंदर तो लएग पहली गलती तुने यह कि कि तुने उस लड़की को अपने हाथ हो से मार दिया मैंने तुझसे कहा था ना कि जिंदगी में कुछ भी करना मगर अपने दावन पर कभी खून के दाग में लगने देना वो मेरा काम है मेरा काम क्या किया तुने यार तुछ गाता ना मैने कहा था कि नाहीं कहा था तो फिर तुफिर काई को किया ऐसा उपर से तुथरी गलती उच्छमती इस गवा को जिंदा छोड़ाया और गवा भी कौन एक पुलिसाफसर की बेटी और दूसरी पुलिसाफसर की बीवी तु तु भाई की सुनता कहां यार गलती हो गई भाई लेकिन मेरी गलती है मैं ठीक करूंगा अरे तु क्या ठीक करेगा तु क्या ठीक करेगा ये कोई गणीत का सवाल ने जी तु रबर लेके उसे साफते देगा ये खुन के दाग है छुटे ये खुन के दाग है ये ठीक किया रदेखाँ, अभी देखिया रहा है, यागर टपकादो उन्दोनों को आँ, कुराँ! काजी, तुम यही रुखनाँ, यहासे है लमाद, यहलो! आए रोमाद, यहलो! काजी, नूम्हाँ, तुम्हाँ रुखनाँ, यहासे हैं लमाद, येलो! फिर खिर फिर दिर फिर फिर जग दा आज constituरव कर दो आज हएा डो प्योंग जाड़ा सो दोद दीछा करा दो कि अर्फमा अर्फमा टूए स्वासर रुजगा ओर गयाँ हिरा लुछा सेर्फ़ा भाड़ा इंगर अजड़ा आ ठाशाव है विज फिपके इफार गुछा विजुगा ऑड़ा ऑड़ा माश खबमासर पेार अवज़ा आ दोर कि प्यास दीजार शीजर नाल मैंने कहा था मैं एक बुरा सपना हूं कहा था रहा बार्ट गंदार गंदार नमस्कार कौन बनेगा रोरपती आमेन करोरपती में आपका सागत है आप और हम खेलेंगे कौन बनेगा करोरपती परहला सवाल राम कहां बसे थी यह अमेरिका बी जपान सी भारत और डी रोम भारत जवाब गलत है राम रोम में बसे थे यह अमकर आप लोगों ने दाना नहीं सुना मेरे रोम रोम ने बसने वाले राम नाय बच्चों आप लोग बिलकुल सही थे राम भारत में बदे थे और आप बदे थे इससे आप लोगों एक एक प्रेप्शी दिया जा रहा है अगला सवाल गाड़ी का एक टायर पंचर होने के बावजूद भी दिल्ली से आगरा तक डान स्टाप गाड़ी पहुंची आपको यह बताना है कि गाड़ी का कौन सा टायर पंचर था भी अगे का है था है एपंचे में कम्पिटर जी तकी में को आप असी हजार जीत रहे थे अब आप एक लाग साथ रुपए जीत रहे हैं बेलकुल सही जवाब टिक्की में का टायर बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप लोग अगला सवाल एक शिकारी ने एक शेर का एक गोली से पंजा और सर गायल कर दियां आपको बताना होगा A. क्या शेर भाग रहा था B. शेर सो रहा था C. शेर नाच रहा था । द. शेर खुजा रहा था कांपूदर जी लुग कर दिया जाया शेर भाग रहा था ये खलत जवाब है शेर खुजा रहा था उस दो गोली लगी पंजे पे और सर पे फैडला फैडला अगला सवाल है रावन की लंका किसने ड्धाई ऑप्शन्स हैं करन भाया ने ऑप्शन देने से पहले बूल दिये बेरी इंटलिजेंट बॉइट कोई लाइट ने यूज करो कोई लाइफ लाइफ लैंनी बची यह रावन की अई शुर शुर। कॉंदेंट कॉंदेंट लॉट कर दिये जाया उनको अल्रेडी लॉकर जेकरन भान यांकल आज नहीं को गे व्यमेट पफोर आज तुम मेरे खास महमान हो कहां गए तुम्हारे पावर वाले आदमे कोई तुझे बचाने नहीं आए तुझे और तेरे भाई को भांसी के तकते तक पहँचाने के लिए मेरे पास काफी सबूत है कहां छुपा है तेरा भाई I hate your face वार से देखने इस जहरे को तेरी आखनी सास तक ये जहरत तेरी आखों के सामरे होगा मुलarf में तकता करी करे क्या तकता क्या sports प्रेंकर कर करें में आख। वाले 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 करें एसे कोड ले जाने के लिए तयार करो मिलोड, ACP करन सिंग ने मुझसे जूटे बयानों पे दस्कत कराने की जबरदस्ती कोशिश की और चम ने दस्कत करने से इंकार कर दिया तो इसने बार बार के मेरी यहालत कर दी मिलोड He's, he's framing me in a fake case I, I don't know, मिलोड मेरे मुख्किल की हालत और ब्यान से साफ जाहिर होता है कि मेरे मुख्किल पर पुलिस का सड़ी में जो जुल्म हुआ है उसके जिम्मेवार है ACP करन सिंग ACP करन सिंग क्या यह सच है कि आपने मुल्जिम सिकंदर को बेरहमी से मारा No, your honor, यह बात सच नहीं है You want to kill me? Your Honor Your Honor, he wants to kill me See, see He wants to kill me Come on Come on Come on, kill me I said kill me He wants to kill me Come on Come on, kill me I said kill me I want to die Kill me, kill me man Order, order, order I want to die I want to die Oh my God Miload, police custody में मुझे मेर मुवख्किल की जान खत्रे में नजर आती है Is a doctor judge की जरूरत है And it may be possible that he will have to be underlust It is very necessary to take this hospital It is very necessary to take this hospital That is why I am trying to try to take my hospital That I am going to take the hospital Not that they are in police custody You want to kill me Permission granted If you want to do ة अजड़ी नदाश्टारा इस Libre वों प्रफबसमें आपने यदाँ है गर को घस्टतार सेफलीश जरन कि अमलाद सीमर के घर क् Hani J品 नकश לו कि को न उनार इंधे खिया वाल विप वाला ही ट glitter ज एरक ए अड़र एक उलीश बनार इंद आर की सब्सक्रा छ कर दाधि के टेंज है झाल एडाए पहाँ लेड़ कि भूुब्स दिल आवि tua पिल आविए नविप लिए लेक्ट को अ रिए खाँ एड़ को उड़ खाँ एड़ आविए लेड़ के गुरिय को अछेश आविए! दो झाल कर दोल जाका। प्यात्तो दोगरे दोप दोग जोगर धाक। पैस के दो एा दोगरे भी दोगरे हमांगी वाय को प्यात्तो रह आए कि अ अट्थ करो दोगरे कि दोगरे है तौर जब में बाट जचा जवार कन फिल कर एंगandır प्रापश जड़ में अर जड़ जशुआ है ठाल में जड़ prints एंगर कहलोई हुप खखखख़ भू सुट हो उपार जीजवर के लुफ है डितकी पीकरन! मैं कहता हूं अपने आपड़ पर काभू रखो! तरह दो ने साल! आज की ताजा खबर कावा फिरोजी पकला गया आज की ताजा खबर कावा फिरोजी पकला गया मुझे ये बताते हुए फक्र हो रहा है कि जिस मकसद और जिस मिशन के लिए मैंने पंजाब पुलिस से एसीप करन सिंग को मागा था वो पूरा हुआ गावा फिरोजी को पकड़ कर करन सिंग ने जिस बहादूरी का परिचे दिया है उससे खुश होकर सरकार ने उसे प्रमोट करके इस शेहर का डीसीपी बना दिया है पुलिस मेक में के लिए ये गर्व की बात है डीसीपी करन सिंग स्टेज पर आकर नामानपत्र हासिल करें हमारे देश को ऐसे ही बहादूर अफसरों की जरूरत है वेल दन करन सिंग वेल डान दामात की तरह के मुबारक और जूशिंगी मैं चाहूंगा की डीसीपी करन सिंग दो शब्द हमारे अफसरों कहें प्लीज एक आफिसर का काम बोलना चाहिए जुबान नहीं जै हिंद जै हिंद तुने बहुत बड़ी भूल की है जिसका अफसोस करने के लिए तू जिन्दा नहीं रहेगा अफसोस तो मुझे रहेगा कावा मगर इस बात का के मैं तुझे तेरे भाई के साथ खातम नहीं कर सका मेरा भाई मेरा पच्चा था तुने उस मासूम को बार डाला उस मासूम का What the hell मासूम? क्योंकि वो तेरा छोड़ा भाई तै इसलिए वो मासूम था अरे मासूम तो वो बच्चे हैं जिनको पता भी नहीं कि ड्रग्स और हत्यार क्या होते हैं जाता है तुने कितने मासूमों की जान लिये और ना जाने कितने मासूमों की जान जाएगी क्योंकि तेरे फेलाई हुए ड्रग्स का असर तेरी मौत के बाद भी चलता रहेगा मसूमों आता है, तेरे इन साफ सम्यों करते विब से टारता है ना भी तेरे साफ तार्थ तार्थ से खार्थlarda गार्थ फिरे तेरा सब्लार कभी िुराने हो यह शऴए पूर्या पराना चाह कि पारीस रसे पारीस वाना साला में है तुनрывthe मुझे हुआ, बिल्भाइक वारूंगा आप, आप, इसीह टारब। मुझे को बोल। ओफिसर, जिए गवा गवा को पुली सेकुरिटी में रखना सेफ नहीं है. उसे फ्राइन सेन्टरल जेल की टाइट सेकुरिटी में शिफ्ट करो, सर्थ झाल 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 आपका आपका इस मुल्ट से निकलने का नजाम हो गया है यह जाली पासपोर्ट और एक टेरे भी पासपोर्ट के तैयारी हो गई झाल झाल आज के बाद कावा फिरोजी दुनिया के लिए मर गया है लेकिन सिकंदर का बाहिश जिन्दा है चलो आजा एक मिनिट सर गावा फिरोजी सर चेहरा और जिस्न बुरी तर से जल चुका है इट वज अमेजर आक्सिदेंट ठीक इसको पोस्ट मॉटम करा और रिपोर्ट मुझे जल्दी से भीज़ो अच्छा ही हुआ गावा के साथ इस शहर से खून खराबा और ड्रक्स के गंदगी भी खत्म हो गई सर हमने गावा फिरोजी की सारी प्रॉपर्टी सीज कर ली है पर उसके ड्रग प्रोसेसिंग वाली फैक्टरी का अभी तक पता नहीं चला करनृ करन जब राओरं ही मर गिए तो उसके लंका कब तक बचे गी पुलिस की फाइलों में गोभा का नाम एक भूली कहानी बंकर रही जाए जाए आप सोच किया रहे हैं गावा साथ उतार दीजिए उसके सीने में गोलियां उतारना मेरा इंतकार नहीं उसे इतनी आसान माउद देना तो उस पर रहम करने के बराबर है उस हराम खोर को मैं सीम बाउत हूंगा कि मेरे सिकंदर के रुख को चैन मिले सकून मिले कि रहे बहुत चल्दी छोड़ गया तो मुझे तेक तेक कैसे तड़ता तेरा भाया के ला तेने बिना ऐसा तड़ता हूंगा कि मौत की भीग मांगेंगा वो तब जाके खेरात में मौत दूगा मैं उसे कि उसके बाद ही अपनी शकर देंगा मैं तुझे केला आदमी अपने काबिलत के भूते पर क्या कर सकता है यह डिसीपी करन सहीं ने करके बताया इन्होंने मुंबे शहर से सारे जुर्म और आतंगवाद का सफाया किया है अब मैं मुख्य हतिती मानिनिया मेर साफ से गुज करको कि अब हुा अँसिती अथ जब भाज़ा का सफाया है कबीर के यह तुम्हारी ऐख रही तरह कुछ और लोग होते। जिने इतना भी आद रहता है कि यह घहरत-मन्द यतीम किस हाल में जीते हैं। इन बच्चों के रहने के रूम्स, उनके स्कूल का फ़र्नीचर, उनकी छोटी छोटी बेसिक नीट्स भी हम पूरी नहीं कर बाते हैं, करन तुम तो इतनी अच्छी पुजिशन पे हो, अगर किसी सोचल और अगनाइशन से बात करोगे, तो वो जरूर इन बच्चों के लिए कुछ न कुछ करेंगे, यह राइट काजल, हम एक फ़न्रेजिंग फंक्शन और्गनाइज कर सते हैं, फादर, आप फिक्र मत कीजिए, आखिर हमारे देश का भवेश्य इन बच्चों के हातों में तो है, God bless you my son, beloved children of God, क्या आपको पता है, कि छोटे छोटे बच्चे जो इ my dear friends, remember, God always helps them, who helps themselves, thank you sir, thank you, thank you, thank you, God bless you all, this is your efforts, my son, that we can spend 3,25,000 एखटा कर भाए, the credit goes to you, करन बाया, इकोड बैग देकर गया है, अच्छा, हाई बीटा, हाव यो, my God, इसमें तो किसी का नाम पता भी नहीं, लगता कोई गुपदान देकर गया है, कौन हो सकता है, जो आश्रम के बच्चों को इतने लाख रुपए दान कर दे, इससे तो हमारी सारी प्रॉब्लम कोईोष औल्योजर्म फादर? जब हो आई? मिद्नाइट, बट्वें ट्वेल्ट्रेटेटें और वनुट्वेज़ जब सिस्टरेजा ने दर्वाजा कोला तुन्हों ने फादर जोजब को हैंग पाया आइपिंगे इस आप सुसाइब फादर? उस महरम के लिए ले जाओ एक्स्क्यूज में, डीसीपी करन सिंग येस धनन जय कदम, फ्रॉम सीवी आई हमें फादर जोजब का एक सुसाइब नोट मिला जिसके सिलसल में आपसे बात करनी है आप हमारे साथ चलिए चलिए करन, मैं अपनी जिन्दगी से तंग आ चुका हूँ आज तक मैं अनाथाले को मिलने वाले दान की रकम को गबन करने में और अनाथाले के बच्चों को विदेशों में बेशने में तुम्हारा साथ देने का पाप करता रहा मगर अब जो तुम मुझे करने पर मजबूर कर रहे हो उसे मेरा जमीर बरदाश नहीं कर सकता इसलिए मैं आत्मात्या करके अपने पापों का प्राश्चित करना चाहता यह सब जूट है जूट है फादर ऐसे लिखी नहीं सकते आपके कहने का मतलब है यह सुसाइट नोट जूटा है और इस पर फादर के जो दस्थकत हैं क्या वो भी जूटे हैं जब यह चिठी ही जूटी है फिर यह फादर जोसफ से आपका क्या रिष्टा था इंसानियत का हमारा मतलब आप दोनों क्या बिजनेस करते थे वो कोई बिजनेस नहीं था अथाले के लिए कोई 50 लाग का गुपदान कर गया जिसका आप और फादर के सिवा किसी को पता नहीं था गुपदान लेना और देना कोई जुर्म नहीं है आपके बैंक एकाउंट में जो 25 लाग रुपिया जमा हुआ क्या ये भी गुपदान था इसके बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं ये गुपदान है या कुछ और मिस्टर करन लेकि आप वहां गंदगे ढून रहे हैं जहां कुछ है ही नहीं अफर वह कौन है जो आपको फसाना चाहता है अगर मुझे पता होता तो नवा अलो जर्डी सीपीश आपको फोन देना प्लीज सारी माइडम फोन अंदर नहीं दे सकता क्यों नहीं दे सकते सीबी वाले साहब के इंक्वाइरी कर रहे जब वहार आए तो उनसे कहना घर पे फोन दो, okay? Okay, I am. अरे, लाइट को क्यो हो गया? जी? BSES भर्या, अमने तो कोई फोन नहीं किया? वोदे इलागे का लाइट गया वार, मुझे आपका लाइकमीटर चेक करना है आई, प्लीज कमें थांक्यो लाइट का मीटर उधर है, लेफ्ट में जी और मिन का है उधर का जी? का जी? काजल काजल है क्या हुआ है पता नहीं मेरा सर बॉत दुख रहा है तब यह तो ठीक है ना इतना अधेरा क्यों कर रहा था गर में लाइट चली गई थी वह बीज एस वाला आया था उसके बाद मालम नहीं कुछ यार नहीं आ रहा है करेम ने तुम्हारे ओफिस में फोन किया था तुम्हारी को इंक्वाइरी चल रही है हाँ इंक्वाइरी चल रही है किस बात की इंक्वाइरी अरे पता होता तो पता था ना इंक्वाइरी क्या पता मुझे किस बात की चल रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा कर दो कर दो करेंग! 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 कि अ कि अ कि अ अ कि आपको सो इसमार गार मुझा सुपबी कि अ मत अ भार्णनु कि हां. प्रिक्षे खार से कौने लुआ लुआ हैं. अब के लिए जिन्दकी और माद का फैसला तो होता ही रहेगा फिलाल मुझे ये देखना है कि तेरे हाथों में अब भी ताक्त है ये नहीं अगर तुने मुझे हरा दिया तो मैं तुझी यहां से जाना है तो हाथ से लड़ेगा या एक से देखना है मेरे सिकंदर को मार किया और मुझे पकड़कर तुने बहुत शारत और नाम असल किया है ACP से DCP तेरा करियर आसमान को छूता रहा और साही की तरह मैं हमेशा तेरे पीछ रहा है लेकर आज बड़ा मजा रहा है क्योंकि तु मेरे सामने है तु हर गया कावर कामान बॉइ अब जान बहत है हम अभी जान बहत है हम आप अभी तो तेरी परिशानी शुरू है वे खालो ममा, कल वो बिना बताय घर से चले गए थे, अभी तक ना कोई फोन आया ना कोई खाबर, बुछे बहुत डर लग रहा है ममा, नहीं, तुम बिल्कुल मत कपा काजल, मैं, मैं पता लगाती हूँ शाजिया कहा हूँ ही शखाजिया करन का दो दिन से कुछ पता नहीं कोई मुझे पताता भी नहीं कि वो कहा है प्लीज हेल्प में अंकल कहीं होने कुछ डॉंट वरी बेटा आई लोग इंट दी मैंटर्व के अंचे मार्टे नहीं देता है कि मार्टे नहीं तुझे आसानी से मरने नहीं दूगा क्या चाहता है मैं चाहता हूं तो जिन्दा रहे है कुछ नाइट करन का कहीं कोई बता नहीं चल रहा है काजल बहुत परिशान है आप कुछ कीजे ना गार जाना ना पीवी इंतजार कर रही होगा को की लेता है कि नहीं चाहता है तोगी बहुत इंतवागी एंते है हाँ होड़ है अब लोग समझ नहीं रहे हैं, मैं सच कह रहा हूँ, गावा फिरोजी ने मुझे पकड़ा और उसी ने मुझे ड्रग्स दिया, और इस रिपोर्ट के नुस्तार, तुम्हारे अंदर जो शराब पाई गई वो, जब वो मुझे ड्रग्स दे सकता है, तो क्या मुझे शराब न बठा दिया, और फिर मुझे से गाड़े ही वो, DCP Karan Singh, क्या आप जानते हैं कि आपकी इस हरकत से, फुटपात पर सोई हो लोगों का कितना जानी माली नुकसान हुआ है, वो मैंने नहीं किया, वो, गावा फिरोजी ने, उसकी वज़े से, सर, बस एक बार, सर, गावा फिर यह फिटनेस सेंटर कब से चब रहा है, ट्वेंटी यह आप कितने साल से हैं है, सेवन यहर्स, अच्छा, थैंक यू, वेल्कम, करन, सब ठीक हो जाएगा, करन, मैं तुमारे साथ हो ना, करन, करन, मुझसे बात करो ना, करन, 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 क करेगा तो आम जंता का क्या होगा डिसी भी करन्थ आप हमारे सवालों को जवाब को लिटेते हैं करन्थ हर चीज के लिए मीडिया को जिम्मेदार नहीं ठेहरा सकते कि उन्होंने सच्चाई को तोड़ बरोड कर या बढ़ा चड़ा कर पेश करने की कुशिश की है क्योंकि उनके सामने भी तो वही फैक्ट्स है जो हमारे सामने है सच्चाई सिर्फ एक है कावा फिरोजी अफसोस है कि सच्चाई तुमारे सिवा और किसी को नजर नहीं आ रही है कावा फिरोजी है सर वो ही मुझसे पतला ले रहा वाइ डूंच यू अंडरस्टैंड करने गावा फिरोजी मर चुका है और एक मुर्दा क्रिमिनल के लिए तुमारा इतना जुनू तुमारे ही खिलाफ सबूत बंता मुझे बड़े अफ्सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जब तक इस केस की कानूनी तोर पर पूरी जांच नहीं हो जाती तो मैं नोक्री से मौत्तल करने का हूँ यू आर सस्पेंड़े अर्जुन सिंग सर और इसकी पूरी कारवाई का जिम्मा आपका है मुझे आप लगों से यह उम्मीद ना थी तुहल विद्या इंक्वाईरी एंदुहल विद्या सिस्टर क्या बात है करन? तुम बहुत परिशान लग रहे हो कुछ नहीं मुझे नहीं बताओगे मुझे नहीं पठाचलेगा सब को जानते हुवए भी सवाल करेहिए हो यह मेरी प्रॉबलम है मैं खुद सॉल्व करूंगा मैं जानती हूं लेकिन मैं तुमारी बीवी हूं प्यार करती हूं तुमसे तुम्हारी मदद अगर ना भी कर सकूं फिर भी तमारी फिक्र करने का थैस प्हें करती हूं मैं फिर तुम्हें बटाओ कि क्या करूं मैं आपनी आखे बंद कर कि सब कुछ अंदेखा कर दो उस दिन भी घर से चले गए पता ने किसका पीछा कर रहे थे तीन दिन तुम घर से गाइब रहो, दिल नहीं मानता है, फिर भी दिमाग हजार सवाल पूछता है, तो अब सीबिया के साथ-साथ, मुझे घर में भी सवालों को जवाब देना पड़ेगा, हाँ, देना होगा, तुम मुझ पर शकरती हो, मुझ पर, तो मैं क्या करो, तुम्ह ज़ाईर, मुलाइजा ऑप, अर्ज है, कभी अखका, कभी अध्धा, कभी पववाभी पीते हैं, अगर फोकट की मिल जए, तो मतका भी पीते हैं, पकड़ करले छेले पुलिस वाले मुझे थाने में, मैंने का अधर अधर ऐजर आभरा मेरे अभ्बा भी पीते हैं वोल जिक्राइब क्या मंगता है एंग तो मैं नजर आती है लेला नजर आता है कि पुल्टी जीजा विड्यों मत्पी तु इसका अधी नहीं है बुरी चीज है मद पी मेरी बाइब मेरी जिन्दुगी से ज्यादा बुरी तो नहीं जैक्सी आज मैं उसकी निकाहों में किरकेया जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ मेरी काजल शक करती है मुझे पर सब उस कावा फिरोजी की वज़ा से ठीर जिंदा है जिर्दा यह वह को कह निहीं नहीं करता यह कि अधीर तो में जानतों साब कि भाजा फिरोजी जैसे शेटानी थान्वाशन चांट आसानी से मरने वालाने है उफन पहलाया रहा होगा पहला है ज़ theo शब्सोंभा जरूर मरेगा जब तुमों से मारोगे तुम उस आराम खोर पारे में इतना सब कुछ कैसे चांटे आख है मैं और मेरा भाई उसके लिए काम करते थे हैं एक दिन उसने मेरे भाई को मेरी आंखों के सामने मार दिया हूं कि उससे इंतकाम लेने के लिए मैंने अपनी मौत की जूटी खबर उड़ा दी इसलिए बेज बदल बेलकर उस आराम खोर से अपनी मौत को दूर रखता रहा क्योंकि मुझे भरोसा था कि उस दर इंद्य को एक दिन तुम ही मौत दोगी मौत दूंगा मौत दूंगा कि गाफ रोजी काँ चुपाऊगा बस तो मिटर डाउन मत करना है टैक्सी बहुत जल मेलेगा अब दूनिया मेरेना है तो काम कर प्यारे आच चोड़ सब को सलाम कर प्यारे साहिप आपके लिए कोई देकर गया है क्या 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 आपके त। कामम साइब वो तो मंदिर गई है हाँ करन यह क्या कर रहे हो तुम यह पुजारी जी है क्या हो क्या तुम्हे करन करने तुम्हें आप लोग क्यों मानेंगे मैं पागल हूं ना सबूत चाहिए ना अब पता चल जाएगा देखिये यह मैंनी यू काजली मैं यह सब जूटा है जूटा है यह सब जूटा है कमिशनर जी यह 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 मैंने हूँ कमिशनर जेखिजी इसे लाए कमिशनर यह सब जूटा है यह मैं मरी पाजमान यह काज़ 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 यह सब जूटा काज़ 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 यह मेरा यकीन करो काज़ में, में तुमें कर दो बरायू आ अ जा अ जा अ जा आ तो जा मार्दूंगा का एडोस आ नहीं आ जा आ का मार्दूंगा बरायू काजल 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 पती के घर से एक पतनी की अर्थी उठती है न मा क्या इस लाश को इस घर में थोड़ी सी जगे मिल सकती है काजल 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 मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि जिस ओफिसर को मैंने महकमे की शान बढ़ाने के लिए बुलाय था वही महकमे की शर्म बनके रह जाएगा और जिसे मैंने अपने हातों से डी सी पी का तमगा लगाय था उसे डिसमिस करने का होक्म भी मुझे देना पड़ेगा करने अपना आई कार्ड और वेपन शरंदर करें यू आपने अपना आई कार्ड और वेपन शरंडर करें यू आपने दिसमिस्ट आपने अपने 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 मार देना चाहता हूं पार देना चाहता हूं सालिक को साही की तरह मेरा पीछा कर रहा है वहां कौन आपने अपने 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 अपन बाव याव बुल बुल संटी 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 कामाँ अलाइ बाग्यू राइ बाग्यू राइ बाग्यू रिवादा आपको देके एक सहो. सखते एक समय. संटी सेखते बाप्यो अजय प्रजुन सिंग तुम्हें अपने रिष्टे की परवा न करते हुए करन सिंग को किसी भी कीमत पर हाजिर करना है जिंदा या मुर्दा सर्थ करन को पकड़ में जा रहे हूं लेकिन यह मत भूल जाना काजल तुमारी बीटी है रुकमनी ये उस वक्त सोचना चाहिए था जब काजल का हाथ उसके हाथ में दिया था तब मुझे उसकी प्यारी थी आज उसका सुहाग अवरत का भरोसा इतना कच्चा नहीं होता कि शक और रिजाम की पहली बारिश में भीग कर भेजाएं सारी दुनिया भी अगर करन के खिलाफ हो तब भी मैं नहीं मानूगी कि वो गुनेगार है तुम्हारे मानने या ना मानने से क्या होता है उसने अतनी किसमत खुद लिखी है पापा आज मेरी जिन्दगी का पहला करवा चौत कवरत है मुझे आशरवात दीजे कि मैं सुहागन मरूं मुझे तुमसे बात करनी है अब हमारे बीच में बात करने के लिए कुछ बचा ही क्या है बचा है काजल जो मैं तुमसे जाना चाहता हूं एक ऐसा सवाल जिसे मेरी जिन्दगी और मौत का फैसला होना है काजल मैं सब कुछ खुँआ हूं तुमें खोना नहीं चाहता तुम अभी मुझसे प्यार करती हो ना तुम अच्छी तरह जानते हो हमारे बीच आहे कुछ भी हो जाए प्यार तुम्हें तुम इसे करती रहूंगी ना तुम उच्पर विश्वास करो मुझे तुम्हारे विश्वास की शक्ती चाहिए ताकि मैं दुनिया से लड़ सको और दुनिया को ये थाबित कर दो के गावा फिरोजी जिन्दा है मगर तुम ये सब करोगे कैसे उसको मार कर मेरे लिए आप ये युद की शुरुबात है तुम चारो तरफ से गिर चुके हो बादने का कोई रास्ता नहीं है अपने आप तो कानून के हवाले कर दो ये मैं तुम्हे आफ्री चेताब नहीं देता हूँ नहीं है बापा रजे वहाँ केसे नहीं मैं कैता हूँ हटचा ओ रुख क्यों गये पापा चला ये गोली अबार दिजिए मुझे कमार शूट मी शूट मी शूट मी शूट मी मुझा बाजातर है काड़ तुम काड़ा हो टाक्सी टाक्सी जो विले पाले करेंक्यों अंकल करमया कभीत करमया करमया काड़ी देखको वो काड़ी देखको गावा फिरोसी लिगाया भाव यह कर अवर्ण पर खर्ण याव ये लो ये फजेखको करें सिर्ण करेंस कि था आव कि वर दो जानती हूँ मैं तुम्हें यहां क्यों लाया हूँ अपने अभाई की मौत का दर्ड जो मैं अपने सीने में लिए घुम रहा हूँ उसी दर्ड से मैं करन को तडपता हूँ देखना चाहता हूँ तुमने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल की एकावा करन सरूर आएगा मैं भी चाहता हूँ वाई अगर तुम तक पहुंचने के लिए उसे हर कदम पर मात का सामना करना पड़ेगा क्योंकि सब तरफ लाइंड माइंज और बॉन लगे हूए अगर वो इन सब से बचकर यहां तक पहुंच भी चाता है तो नसी बाला है जो अपनी जिन्दगी को अपनी आँखों से मौत के मूं में जाते देखेगा उस वक्त मैं तुम्हारी मौत का खाफ उसकी आँखों में देखना चाहता हूँ गोर से देखना उसकी आँखों में तुम्हें खौफ नहीं, तुम्हारी मौत नजर आएगी पाऑ़ यिधे शुम्हारी में विप पामि이지 नगभा तुम्हारी में विपने लगेों छूहीं कर तर प्टोध कर दो अदो खिर दो घ्ट औॉ कर दो. 동 प्हूल प्हुल थो करा रो नव वई करांट! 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 काहा है मरी बीवी काहा है बीवी काहाल करां! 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 अपनी बीवी की चीक तुझे यहां की इच कर लाई है, ना? हाँ, जानता है? मेरे भाई की चीक ने की आवाज आज भी मेरे कानों में गूच रही है अब तो वो चीक सुनेगा जब तेरी बीवी के टुकले टुकले तेरी आँखों के सामने हो में कर दो कर दो है हराम खोर अपने भाई की चीक सुनाई देती है उन हजारों मासुमों की चीक सुनाई नहीं देती जो तेरे ड्रक्स और हत्यारों की बली चड़े है क्या वो किसी के भाई और बेडे नहीं थे? आज तु अपनी मौत की चीक सुनेगा नाई गाता अथा लिगो क्या चीक सुनेगा क्या रिक चीक झाल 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 क्या भुँ कर दो कर दो गराण करिषवान करें थ 시청 जो रो कि विल कि पडसे कि वज़ कि वर्ण हुआ हो पाई जया हुआ लग हुआ है हुआ हुआ हureau हुआ है हुआ हुआ है क हुआ है के लिव और हुआ लुर कौ리हाएएबषों है? जयाएएबषों है! ПрО j黨 ! लडरा हैं उडरा है! लडरा हैं? लोगे लेडा है els कला सब मते implementing हाज प्रद गार्णा पार्णे सर्ग परे दुड़को अे, फारे अे हाँ पर्द आड़को प्रणे याँ झाङ, जया जोड़ रखार गला वालना देने घाट, अजो रह प्रेब करो वह झाँ, एक सर ठया universities ने एंत वाप दोड़ां दो लोगा वोगाइज पार राघ पार टो प्रेथी झाला टुब होगा बाल नहां पार मारा टुब होगा था खिजर सबस्द होगा कई दोगा झाला टो लोगा दोगा प्र रागा है झाल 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 झालुपन तें झालुपन पिर झालुपन यालुपन! प्राफ गॉपने झालुपन प्रोफने थे उते प्रॉपन कि अ कि अ कर दो कि अ आफ से नाफ से अ जाफ अ कि अ कर दो कि अ ए अ सिम्ई कि अ एए इस पह एए दो बाफ से अ जाफ, टॉज יותר दो दो कि है, आफ रहती है, मुझे आफ पमगा ह। से में कि अधिया कि अधिया कि हाल ही में कि आतंक वादियों ने ये जो मंदिरों और मस्जिदों पर हमलों का सिलसला चुरू किया है इसका उदेश सिर्फ सामपर्दाइक्ता को बढ़ाना है ताके सरकार को देश की उन्नती के बारे में सोचने का कोई अफसर ही न मिले इंटेलिजन्स की रिपोर्ट के अनुसार जो आतंक वादी संगठन इन गतिविदियों में सबसे आगे है उसका नाम है अलताहिर और उस आतंक वादी संगठन का लीडर है बाबा जहीर इसके लिए इंटरपोल रेड अलर्ट दे चुकी है और ये रिपोर्ट मेरे मंत्राला ने आपको भेज दी है अब मैं ये जानना चाहूँगा के इस बारे में हमारी सुरक्षा सामधी क्या कर रही है सर सेना को ये रिपोर्ट मिल चुकी है सर और हमने ये भी मालूम कर लिया है कि वो किस एरिया में हमारी इंटेलिजेंस के मुताबिक वो लोग इस्वल कुपवारा में और हम अपना अपरेशन शुरू कर जुगे सर ब्रिगेडियन मलिक मैंने ही चाहता पार्लीमेंट पर हमला अक्षर धाम या जे एंड के असंबली में घुसने जैसी घटना फिर से गटे इसकी जिम्मेदारी आप पर होगी मैं समझता हूं सर इसलिए जहिर को पकड़ने के लिए अपनी बेस्ट पैरा बाटालियन भीजे सर इस ओपरेशन का इंचार्ज कौन है करनल रनवीर सिंग रनावत झाल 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 कौने मिली पूड थोड़ जात्य कोई इसारिस भूड घाल झाल उलक लाहंत är बिड़्रिए श्वरया फिर्णफरमीशन ट्रीट आपने शार्ज श्मयर कौने इस सक scholar वालिकुम असलाम क्या खबर? खेरियत है अलगा शुक्र है कि हमारा मेशन कामियाब हो गया टाइगर कॉलिं सकीना कमिंग टाइगर सकीना है हमें सारी खबरे मिल चुकी है आपका काम काबले तारीफ है लेकिन दुश्मन आपको घेरने की कोशिश कर रहा है इसलिए जितनी जल्दी हो सके अपने इलाके में वापिस आजाएं ठीक है आज रात हम सरहत पार करेंगे आप इंतिजाम कर दीजी आपका इस्तक्बाल करने वाले तैयार है खुदा हाफिस खुदा हाफिस सर्थ, दुश्मन का पता चल गया है उनकी ग्रीड रफ्रेंच है 304259 जो कोड में आए इंटिसेट दन बाइ सिगनल्स इंटेलिजेंस उनिट पस्टिस इमिजटली तो ब्रिगेड हेट्वार्टर्स तैयारी करो अंधेरा होते ही अम यहां से रवाना होंगे आजिसे अंगेरा उड़्यार्स बज़्यार्स इंट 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 पाल तैयार्स यह इंट यह पार यह यह कर फुरा पुरा और डियसरे कार पुरादा लुरादा डिंड़ पुरादा नियुए नियु जा उन्हें पिड़र। युऴरमिड़र नियुए जयुए जसे एसे थे लग में ऑलादा आए भीप कर्क वा खुर्ण हुअ «ज मैं खुर्ण जढ गो, ताज ब भार। तुरक झाल नूरे दिए ऀं। पर दों तुर्ण हर लो तुर्ण ह toget कि अाग गुष पुचित बनान्नारीा टेधी आर कि राफ़ है जह रहाई जहाँ जहाँ रिसे छिग जगिसे लगा हैं लुब जब कि जगे द़ोगा वहाँ से वदोगा है। कि आप depths पस्त सा आप एड़ सबगने समय हैं। कि लगन कि आप एडिया टास भेपिया जर यहाता है metabolismo । कि रिट कंने खिरेतक उक उड़ाई उड़ झायाला है! वार वार भार नहीं कर ऐस दितनी हो पार साव का टा समय च हुडुू एक रख हुआ झाप हरादा झाप झास है। कर दो नोगोगी पालिख गर वजड़ हैं लादो वादो लादो चाल मेड़ों मिलीक ही जाता है अठाज को जारों खड़िख झाल में दोन्सा प्रादों आ जाता है अिस अ घे ठी तो सें लादों लादों वादों के अ कर दो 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 कि अपने मौत को जिन्दा रखके तूने बहुत बड़ी गल्दी कर दी कर्णल मजबूरी है जहीर खान हमारे देश में कुट्टों को मारने की परमेशन नहीं है मौव घ्रिश एड़ी गल्दी टूने वालो कि अायों कि अजय है कि आपके तूल कि अर्व कि अंपटल कि अर्व से अैंदाओ अर्व कि अर्व कि अर्व कि अर्व कि असलाव लेकुम वारेकुम असलाम आई कि क्या हुक्म है हमारे लिए सारी तैयारियां पूरी हो चुकी है इन लोगों को हिंदुस्तान जाने का वक्त आ गया है कब जाना है जितनी जल्दी हो सके इनकी मदद के लिए मेजर गुल शेर भी साथ जाएंगे जी हिंदुस्तान में अपने मददगारों को पहचान लीजिए यह है यह है फरीद कार गैरिज का मालिक इसका काम है आप लोगों को हत्यार मोया कराना यह संथानम पेशे से प्रोफेसर है कि आपको हर वो चीज दिला सकता है जिसकी आपको ज़रूरत होगी और यह यह है हमारा सबसे एहम आत्मी यह आप लोगों से कॉंटेक्ट नहीं करेगा और नहीं आप लोग इनसे मिल पाएंगे क्योंकि यह हिंदुसानी फॉच का बहुत बड़ा ओफिसर है लेकिन हाँ खुदाना खास्ता हमारे प्लैन में कोई गरबड़ी हो जाती है तो यह आदमी हर मुमकिन आप लोगों की मदद करेगा इस फाइल में सभी टिटेल्स हैं शुक्रिया हिंदुस्तान में आपको क्या करना है यह तो आप लोगों को मालूम है उस दिन सारा भारत खुठने टेक देगा तारीख याद है जे हाँ अठारा जून अठारा जून इंशाल्ला हमारा मिशन काम्याब देगा इंशाल्ला झाल्ला झाल आए बाए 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 भाए भुट हुआ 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 है क्या कर रही हो कोई देखे यह तो क्या कहेगा कोई कुछ नहीं कहेगा और अगर कहेगा भी तो मैं कह दूंगी कि मैं तुम्हारी मंगेतर हूं दो गिम्या हग कैसे आदमियों मंगेतर चार दिन बाद वापस आई है फ्लाइट में भागते-भागते मुस्कुराते- कि मूट खराब है कि सुबह सुबह मूट खराब होने का सिर्फ एक ही रीजन हो सकता है तुम्हारा वो सपना है ना है बोलो जय जो गुजर चुका है वो गुजर चुका है तुम उसके बारे में जितना और सोचोगे और परिशान होगे इतव्स यो पास्ट चहेए, तुम्हारा अतीत अतीत हमारे बस में नहीं होता है नहीं भाविश्य हमारे कब्ज में होता है तो उसके बारे में सोच के क्या फाइदा? सिर्फ एक चीज़ पर हमारा कन्ट्रोल होता है वो है आज, ये पल, जो हमारा है और जानते हुए हमारा क्यों है क्योंकि मैं तुमसे प्यार करते हूं और तुम मुझसे भूल जाओ जाए जो कुछ भी तुम्हारे साथ हुआ उसे प्लीज भूल जाओ मेरी खादिर करिम भाई नंबर प्लेट वाइट कर दिये लें बस तुम पतरा चेंड़ करो मैं आता है क्या से ख़गा तुम्हारा एसी विसाब तेरे को बहुत घाई है क्या बुरा वक्त जितना देर से आय उतना अच्छा है उसाब कबहुंगी साहुआ मुरिंग साम आगर वर साम आगे साम तो अपना आदमिय अओ में बोला इन लोग को क्या रहे लेकिन चाय भी नहीं पूछा कोई बात नही आद नहीं सुबका क्या हुआ पाता कर तूुुझ बठाब साम मेरे को की मुलें साम इन्फरमेशन चाहिए। इन्फरमेशन बोले तो? 16 नवंबर, पीकॉक बार के मालिक दासपा के मुड़र में जो गाड़ी यूस की गई थी, वो तुम सी खर्ली दे गई थी आरे सावम लो महिने म दस बाहरा गाड़ी थी 10 जनवरी माटउंगा में एक जोलर को लूटा गया था लूटेरे जिस गाड़ी में थे, वो तुम्हारे गजाच की थी वो को, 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 को इंसिडेंस आप, को इंसिडेंस चार दिन पहले, पुलीस इंकाउंटर में मशूर ग्याइंसर शर्द मारा गया वो जिस गाड़ी में था, वो भी तुम्हारे यहां से थी अरे साब, हम लोग जो है साब माल लेता हो ग्रहक को गाड़ी देता है साब, क्या मालूम साब कौन ग्रहक है साब और कौन क्या करता है यूनो साब मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं फरीद इस सारे दो नंबर की लोग सिर्फ तुम्हारे यहां क्यो आते हैं अब साब किसी के थोबले पर थोड़ी लिखा हूता है एक नंबर या दो नंबर समय रहा है नसाब सार, सुबू आया है बुलाओ सुबू नमस्ते साब हम दो दिन सब ला रहा हूं कहां थे तुम वह क्या दंदा है नहीं साब अपना फूरसती चिनी मिलता हूं कहां थे ले जाओ से ले जाओ से चल्ड़े फरीद हालात बहुती खराब है एक बार आद्मी पोटा में भासकिया जी साब निकलना मुश्किल है जी साब खोश्यार रहना अगर कोई खाबर मिले नमबर रहना जी साब जी साब है जाओ जी साब सर यह फरीद कुछ लंबे चक्कर में है नजर रखो इस पर जी साब A420 एक अगल तो 5 T2 तो बाल टेक्स आराउंड टो सेकंग्ड यह यह पी गाडी लेयाँ कि तुम चलो मैं आता हूं है कि सर्जी ऐसी क्या प्राब्लम होगी कि तुम्हें यहां आना पड़ गया पोलिस को शक हो गया है एसी पी ने बुला के खाट कड़ी कर दी मेरी पोट्टा में अंदर किया तो जवानी में दिमक लग जाएगी अपने को माफ करो अभी आम का कि पहले यह बताओ दोवें जिनको तुमने हाइर करने की बात कि थे उनका क्या हुआ वो हूँ तो बहुत मुझाले मिशन पूरा होने के बाद मिशन कब शुरू होगा तुआ बहुत जल्द कर दो कर दो निया कर दो सबजे, चैय? कर दो हेलो, डेट्टा वन मेसेज, दुश्मनों ने हमें चारों तरफ से घेरा हुआ है, एंपुश है, हमारी जगा, डेडी एक्स, एम, एम, ए, बहुत खायल हो चुए है, हमारी लिए, री इंफोर्स्मेंट भेज दीजिए, पुछ सе टीजिए, यूचिए, पुछ सुख रहता है, darby ज ही दुच, आर्पकोे जगािएजिए, बगा है, जगी है दोधने के लगा सपज़के, जाँ है। करे ल ास्प wizardओव सिक्स, गले, भुछ से थीजिए है? तुम्हें क्या करना है कहां जाना है जरूरत पढ़ने पर किसे कॉंटक करना है यह सब तुम्हें मालूम है जी देनाप यहां से मेरा काम खत्म है तुम्हारा शुरूर अलाफ जद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द सार रेडियो आपरेटर जिन्दा है सार वो पाश्ते सार यह वापस लोट गया और चार ही तर आ गये सार उनके चारे देगे थे यह मैं उन्हें पैचान सकता हूं प्रोफेसर यह आपने चिन्चार किताबों का ओर्डर किया था वो लेवरी से निकल चुकी है बहुत जल्द आपके पास पहुंचने वाली हैं ठीक है प्रोफेसर वाम कर दो कर दोड़ा है यह आपको यह आपको भी तक यह वह कि नहीं के तक यह एड Count भुदन अरे बेगम देखिए तो सही कौन आएक सब्सक्राइए अरे अहीं कम मुबारक है आपको भी वह बहुत जी हमारी जमाई राजा कहा है अरे भाबी जय नहायती नलायक लड़का है नंदिनी के बिलकुल लायक नहीं वो आप को दूसरा लड़का क्यों नहीं चुन लेती है यह आप जिसने जय को बच्पन से लेके अभी तक अपनी अउलाद की तरफ आला है अरे वो तो मेरी सब्सक्राइब को पता ही नहीं देखना ये जय होगा बड़ी लंबी उमर है उसकी है इद मुबारक आज ये सब नहीं चलने वाला चलिए कान पकड़ी अपने वना शीरकुर्मा नहीं देंगे आपको पहले मेरी बात तो सुनिए बहाना बिलकुल नया होना चाहिए सुना तुमने चलिए आए अंदर इद मुबारक भाईजान आगए बरखुरदार इद मुबारक इद मुबारक जीते रहो बेटा जीते रहो दस्मा बॉइब खुश्राओ बशीर भाई एक रिक्वेस्ट है रिक्वेस्ट यह है इन दोनों की मंगी को एक साल हो गया है क्यों ना दोनों को बंदन में बांद दिया जाए बही मैं तो नजाने कब से तयार हूं बही मैंने तू दुलन के जोड़े भी तयार कर लिया तो फिर पांचून कैसी रहेगी पांचून कोई चल्दी तो नहीं है लेकिन बेटा पंडी जी का कहना है कि तीन महीने तक फिर कोई शुब महुरत है यह नहीं भाभी मुझे तो मन्जूर है जै तू क्या बुलता है जब आपने हां के दिये तुम्हें को नोता हूं बोलने वाला है जीते रहो बेटे आज आपके जाओ बहुत बहुत बढ़ाई हो अ मैंधाय हो अ कि नमस्कर साहिब कहा है बाजू की पुरानी मिल में है कितने लोग दस बारा होंगे सब्सक्राइब कर दो कि अधिर्ण संभाल के रखने का एक तोतले बट्या पार्टी में नहीं आया क्या बे तोली सारी मेरे को नहीं बोलने का प्रोफेसर को बोलने का दर्दन तार देता दर्दन सलिजर्म प्छले प्रटी में नहीं आयंगे कि अधिशन टबाभत सिंदों सिंदों संभाल मत बला एक अधिए अधिव पादर्ये अधिए भादर्ये आपतर्ये बादर्ये गब गजे ज़ज भाइड़न जो हुआ जञ जग जब जब मुझे जग हुआ जगसी जब जदें जब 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 पिवाफवसित सब्सक्राव कर दो व्धिक जूज़ ऐवाज। कि अटकर और हैं... कि युछ कि वहांगी कि अजिए अटिस्टारी अट्डेटी से अटे कि अटिए युछ युछ वो… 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 संगा निंग। संट की अंगज। संग मेंद। वो… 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 वगशी वगशी जी वोगशीरिफ वयाओ वगशीरिफ वगशीरिफ वह क्यों जी हमँड़ झाल स्टुश्ण जुख जुख वेपन्स बेलोंग तु इंडियन आमी वाट यह सर यह देखें ओफ्क ओर्डिनस फैक्टरी और यह सीरियल नंबर इसे यह पता लगाया जा सकता है कि यह कौन से आमी कैप में भेजे गया थे और कहां से चुड़ाए गया इन हत्यारों की एक रिपोर्ट बनवा कर स्टेट और मिनिस्टी को भेज़ो और डिफेंस को भी सर और उस फारीद का क्या हुआ उसका हमारे हाथ से निकल लिया उसका एर्रेस्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है उसे ज्यादे एंपॉर्ण सर वो आदम है जिसने यह थियार फरीद क्या चुपाए थे हैं जानता हूं हमारे कितना बड़ा नुक्सान हुआ है उसका जिमिदार कौन है फरीद इस पोसिम आफ लेकिन प्रॉब्लम है सर क्या प्रॉब्लम है वो दोनों आदमी जो हमारे मिशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो दोनों ही फरीद क स्वो वेकर गभाट है वो दो Rise B Eh मैंने पहला इस मौला था मेरेकोस गेम में मत्राखो क्या फाइदा हुआ तुम लोगे थाद्पत्ध सभरा 17 मत senूार मिरी और स्पुलिस अलें कोली मारता है तो उसका म अलेकस का कोली मारता है मेरी बास सुनो जब तक तुम्हारे होंकोंग जाने गारेज में नहीं हो जाता है तुम अंडरग्राउंड हो जाओ मैंने उसका बंदवस्त कर दिया और हां सदा और तांबे के कॉंट्राक्ट में रहना उनको कब और कहां लेकर आना है यह मैं तुम्हें बताऊंगा इन चारों को आइडेंटिफाय किया जा चुका है यह लोग अलताहिर ग्रूप के मेंबर्स है जिनका लेडर बाबा जहीर है मैं तो समझाता कि जहर के पकड़े जाने के बाद यह ग्रूप तूट गया होगा मैं भी यही समझता था सर लेकिन छे माइने बाद इन लोगों के आक्टिव हो जाने से लगता है कि कोई बड़ी साज इश्रची जा रही है कि यह व्टू फाइंडे मैंसोन अस पासिबल यह रिपोर्ट हो मिनिस्टर को भेज़ दो ताके मिनिस्टरी सारे देश के पुलिस को ऐलेट कर दे साव करोड की आबादी का देश यहने ठूड़ना सुखी गास में सुई ठूड़ने के पराबर है भय दयूँ विया नहीं यह भीफ नचोड़ने कि हमाने को बारादी को विव traffic विर यह भीप को चे है कि रिलाक्स किया वात कोई तकलीफ कोई पारिशानी हम चार दिन से एक ही जगह पर हैं तो आप जानते नहीं क्या सरकारी कुट्टे हमारी बू सुंग रहें अगर हम इसी तरह एक जगह पर बैठे रहें तो बचेंगे क्या अको हर दूसरे तीसरे दिन हमारी लोकेशन चेंज जानी चाहिए ठेक है बाकी त्यारी होगे क्या जया आने वाली अठारा तारीक सुबह साथ बजे आप लोग वहां पर होंगे जहां पर आप लोगों को होना चाहिए क्या बत आज भी जय तुम्हें एज यूजूल लिने नहीं आया एक उनट हलो कहां हो तुम बस निकली रहा हूं बाहर आ गई हो कबसे वेट कर रही हूं मैं तुम्हारा बस अभी आ रहा हूं गाड़ी के पास हूं दर्वाजा खोल रहा हूं सर एक उनट सर वो कमिशनर कि अपने आपको बुलाया है ठीक है तुम चलो मैं आता हूं कि अलो क्या हूआ कि कमिशनर यू और कमिशनर किन गोडू है हमेशा तुम ऐसा करते हो पूलाया पूलाया था यह कि अन्युक्त आइंग्री बिठे उसके और हमारे काम में बहुत फर्क है वह हमारे काम में टामिंग है प्लैनिंग है और उसके काम में उसे कभी भी किसी भी वक्त बुलावा सकता है तुम आव मैं तुमें घर चोड़ देता हूं कॉम एक्षब तो मुझे देख लो और मुझे भी बता देना मैं चलता हूँ मुझे फैमिली को लेन एपोर्ट जाना है कि मैं तुम से बात नहीं कर रही है नोटिस तो किया लेकिन मैंने तुम्हें बताया था कि कुछ सब्सक्राइब मुझे कुछ सब्सक्राइब काम से बुला लिया हूँ है कि अग्यों कि बाबा है आइंब सॉरी है सॉरी से काम नहीं चलेगा मेरा मूड बहुत खराब है कि ठीक है तो आप ही बताईये एरोस्टिस साहिब आपके लिए क्या किया जाए मनाओ मुझे मनाओ हूँ कैसे तुम प्रिक्चर प्रिक्चर नहीं देखते क्या लड़की जब नाराज हो जाती है तो लड़का कैसे मनाता है कि पूल देता है इसमें फूल नहीं है कान पकड़कर किस करता है तो फिर क्या करता है गाना गाता है गाना लंदनी कम से कम पड़ोसियों की नीद का तुख्याल करो ये तुम्हारी सजा है अब गाना गाओ उच्याल करता है कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझ को बनाया गया है में कि यह हैं इन्विस्टिकेशन प्यूरो के ओफिसर्स मिस्टर कुपता मिस्टर खान करनल रन्वीर हमारे सबसे एक्सपिरेंस और हुनार आफिसरों में से एक है करनल मुंबई के टर्रिस स्क्वार निक विपन्स का कंसाइम्मेंट सीज किया है और इस बिलांस तुझ का अर्मी अमारी इंवेस्टिकेशन टीम से पता लगा है कि वह आपके कंटोर्मन के वेपन्स थे इस फाइल अर इसमें उन सभी वेपन्स के सिरिल नंबस भी है अजर्ग और लोगी तक कि वीपन्स कोषड़ पढनें उन्स भीट आपे लागा मुझ तक वđन्स के वोट्या अर्मारी अर्मी स्क्वार्ट यंज स्क्वार्ट का वेपन्स नंबस ऋप्याट व्याट को बाता हां हिंघ को तरस है तक यह पूरे इसकी बेल्ट उतारो सरो हमारे पैरामिल्टरी फोर्सस के नहा तियार अबैर इन्सपेक्शन चली रहा इनका चार्ज हावलदार मेजस सुंदरलाल ने मुझे दस दिन पहले ही दिया था प्रती को सुधारा भी जा सकता है ऐसा ही होगा कि या साला पध्या अरे अते घंटे से मचली पकड़ रहा है एक भी मचली भस्तिश नहीं है अरे यह लगेंगी टाइम लगता है उसको थोड़ा मचली है ना वो यह इंडिया तो बैसे साथ यह यह बहुत हो प्रफेसर साथ दो वीसलाग कमिंग अरे रहीम क्या बोट है यार एसलम मेरका भी दिखा यह देखेगा हाँ दिखा अरे इससे तेक देम नज्जिक दिखते है रहे काफ प्रोच आँ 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 ध्यांजाना अरे कहा विद्याले खोल दिया अपने प्रोफेसर साथ आँ आँ यह सदानान ताम भी फरीद ने तुम लोगों को बता दियोगा कि क्या करना है जी यह दस-दस हैं प्रोफेसर से मिलवाना है प्रीद यह भी हमारे साथ ही है सलाम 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 तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो फरीद दोस्त तभी तो अपना नाम फरीद है जिस काम में भी हाठ डालना समझो यह उढालो आप यह शुम यह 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 अ यह यह या अल्लाइब सर वो बच्चा है जिसने मडर देखा है क्या नामे तुम्हार है रहीम इसमी इसका कोई लेलाना नहीं साब इसको इसको इसकेस में मत पसाब साब वाना भुके मर जाएंगे गभरामात साब हम लोग बत गरीब है हमारे क्या का बाकड़ा है डंगरीपी यह चुकरा तो चाय बिस्कुट दुकानों मकानों में पहुचाता है मैंने बोला ना गभरामात रहीम यह बताओ जिसने मुर्डर किया है क्या तुम्हसे पहचान सकते हो हाँ अगर सामने आगा तो जरू पहचान लेगा क्या वो यही लोग थे हाँ अंकल यही तो थे वो चार लोग हाँ अंकल पक्का यही थे वो पर इन चारों के अलावा एक और आदमी था एक और आदमी तुम लोग आओ अंदर आओ यहां क्यों आयो क्या प्रॉब्लम है प्रफेसर यह पेपर देखाया आपने आपको पता है फरीत का मुर्डर हो गया है वह जादा होशियारी करने लगा था इसलिए उससे उडाना वाँ तो क्या आपने मैं अकेला नहीं हूँ और भी बहुत है मेरे उपर खैर यह बताओ कि तुम लोग ड़ी तो हो ना जी जी सब तैयारियां हो चुकी है गुड तारीक तो याद है ना अठारा जून सर कोटर गाट हवल्दा सूरी और सुन्दरलाल के बारे में रिपोर्ट आ गई है सर सुन्दरलाल तो क्लीन है मगर सर सूरी ने गाओं में जमीन खड़ी दिया एक नया घर भी बनवाया है और बैंक में चार लाग रुपे से ज़्यादा जमाए उसके पूरी आंविलिंस गलाओ यस सर तो स्थिर अथ की जिंए संदर्टी आता है स्थिर इंदव मत्वड़ दिए था जां फुड़ा काफ़ी खुर्यादा पुड़ ज्युवा डिभ्या बव्या स्थिर्चत फीसद्व स्थिर्चत कह मुल्याद़ कि अब कि अभिप अभी क्लूस्ट नाई सर्फ कुनिन कोई सुराग नी चोड़ा काफी केक अपके सिबाद है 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 और यह शॉर करें के यह कुछ नहीं मिलेगा तुम्हारा मतलब स्वें मुझे शक्या के हमारे देपाट्मेंट में कोई लीग है और इस लीग का पता वो चार टेरर्स ही बलता सकते हैं, जो इस वल मुंबए में हैं। मुंबए पुलिस डिपार्टमेंट के रिपोर्ट के मुताबिक, एक आइवीटनेस है जिसने मरडर होते हुए देखा है। और मन्रियंवाला वही था, जिससे हमारे एम्मिनिशन बरामत के यह है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये केस हमारे हिटक्वार्टर्स को दिया है। आइम सिंदिंग यू एंड मेजर पुरी टू मुंबए। मुंबए के एंटेटर्री स्क्वार का पूरा को आप्रेशन दुभे मिलेगा। आल दीबेस जेंटलमन। सर्फ सर्फ आर्मी की इन्वेस्टिगेशन टीम मुंबए आ रही है। महमानों को ख्या लगना। और हां, उन लोगों की जगा बदल दू। ओके। आर्म्स डील केस में कोई अरेस्ट हुआ। एक लीड थी फरीड। लेकिन उसे उसी के आदमी ने मार डाला। इंकोरी केस के हाथ में। एसीपी जय। अब उसके साथ काम करना तो मिलना तो पड़ेगा है। एसीपी जय। एसिप जयदी पराय, करिनल रणवीर सिंग रानवार, करिनल आपको मालूम है जयदी पेले मिलेटरी में था? आर्मी छोड़ने की वज़ए ओफिसर? यही पो कहा हुए जैसे दुश्मत का पता चलता है आप कोड़वर्ट जानवर बोल कर पूरी खबर रेडियो पर पास करें सर्थ और आप कॉटन और सर्च जारी रखें बी कैफुल मैं दूसरी तरफ से कॉटन करता हूँ कॉटन करें आउट कॉटन करें आउट मैं साथ जवानों के साथ स्कूल पर अटाक कर रहा हूँ आप मुझे कवरिंग फैर दो आप मुझे का रहा हूँ आप मुझे का रहा हूँ अर्मीन आपला कर दिया अर्मीन आपके शे खूब कर दोदू क sorgen कि ऑफसलिटंट और अाधागाएई पुजट सेखाएँ लोगिन श्राइब गिमाै लगंड़ने Blob ढौझ करे लुह? अाभव लीग करेवर ले हिंग वुह अाभार करेवर लुह याँचस घाँवाब अच भाँजआवाब कारा लाल कर दोस्तिर प्रफ़ीज सेकर अपना जाया है खर गपोईavors ing tão कर तोस्तिर चे शुफ खिर वसा करना में याय कि आसे मेद था हुआ आसे हनए मैं युछ रहता है। राए प्सित अच्ण आसे और शरा करें हHHHH मैं आसे करते क। बदा में युड़ रहता है हाु… कर दीदsterreich वा है वा ऱ 비ालकर आसे वा, दोस्ट भी किसकी वज़े से मेरी वज़े से अपनी जान बचाने के लिए तुमने उने मरे तिया क्यों कि तुम्हारी जान उनकी जानों से जादा किमती है मेरा पेर ट्रिप वायर पे तास्थ अगर तुम पेर अटाते तु क्या हो जाता अगर एक मौत से नौजाने बच्टी है तो बचानी चाहिए यही आर्मी का शुले यह खेल का मैदान नहीं दिस अ ब्लड़ी बैटल फील्ड कैपिल यहां फैसला जान लेकर किया जाता है या जाद दे कर और तुम तोनों में से एक भी काम टीक से नहीं कर सकते इससे पहले कि मैं तुमारा कॉर्ट मार्शल रिपोर्ट करूं I want your resignation first thing in the morning Is that clear? Is that clear? Is that clear? Is that clear, Captain? Yes sir! और अगर जिंदेगे में कभी हो सके तुब दुनिया को नहीं अपने आपको ज़रूर सावित करने की कोशिश करना कि तुम काहर नहीं हो आज भी उसकी आँखे मुझ पहसती हैं उसकी आवाज मेरे कानों में गुंचती हैं कि मैं काहर हूं मैं काहर नहीं हूं हर रोज में दुनिया को नहीं खुद को साबित करने की कोशिश करता हूं कि मैं काहर नहीं हूं नहीं हूं मैं काहर मैं काहर नहीं नंधनी मैं काहर नहीं हूं मैं काहर नहीं हूं कि अ locks और कि अ कि अ कि अ अ... कि अ प्वेरी मिवित किby बीक कमेरा। कि अधिए बेटा रहीम यह चाय ना छे नुमर में दिया और जल्दी आजाना हाँ अधिया शुकर अल्हम्दिलल्ला अधियान क्या हमेशा खाते रहता है आखर वो दिन आई गया जिसका हमें इंतिजार था और बहुत जल्द हमारी मंजिल हमारे करीब होगी इंशाल्ला वह राम खोर संथाना अभी तक नहीं आया है कि खोश्यार इसे कि अधिया है कि अधिया है कि अधिया है कि जाए मैं ग्लास बाद में लोके जाओंगा ठीक है कि अधिया है कि खोश्यार अशकरना कि अधिया है कि अधिया है कि अधिया अधिया यहाए भब बप-is-धांकरना पत् 一 कि अहाँ हूआ है काल? साब, एव विल देग। साब, उस समनो अले मकण। इनलेजर इनलेजर सोइ मिल इनलेजर इनले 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 एनले किया इट सही प्रहाग कि अभाणा कर अभादा, फ्रॉब मुशाए ऑज कि अभादा, पे रिफरे टुशारे अर्वाँ कर में अगादा, वादा दूआ है एफ रखरे लुश नचे टुब हारे लादा, आपफरे श्रॉशाे लादा, इन्छा कर दुशा जड़ा है वारे ला अब जर गोगा एका cóगा है hiç हैं तूर को अगर है... ग्योजी कि झाल कि झाल कि झाल पैञ कि लुब कि कि वी कि वो रघ अ कि जब में वे ग Pack कर ऊब कर उच सूहिं कि उड़े मच अरुआढ करी heँ रभी टमने श़ Вас कर आप वोज़ कि अजनी है कि अरी यह यह की के अरु़ हम जार लुड जाया सिर कर दो कर दो कि दो कर दो कि दो कि दो बगार है व्ख़िरीश क्यों झैंके तैंक मियुदी तैंके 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 जिन जार्ट। दबेटी को लोस्त है वाल प्रुह जो जाल शुटा हैं झाह झाहां है झाहां हैं। आप्रुछ पहां हैं झाहां हैं pot fly. इसके साथ उन तीनों को भी उड़ा देते तो अच्छा होता इनकी वज़े से हमारे 21 जवन शहीत हो गए थैंक्स, मुझे बचाने के लिए इसमें नहीं बात क्या है अच्छां दुटा आए किया कर रहे हो कबसे फोन कर रहीं है फोड़ा बशी था बोलो आचीख में फ्लाइट में हूँ नंग्धर्य नुज़ रहे हैं तुम यहां क्या कर रहें हैं दस मिनिट में सारे पैसेंजर अंदर अने वाले हैं बातरूम का फ्लश चोख हो गया था मैंडम अब ठीक हो गया ना ना गो सॉरी ग्राउन स्टाफ इतना परिशान करते हैं ना अच्छा सुनो खाना टाइम पर खाले ना तुम फिकर मत करो एक और बात नंदनी, मैं काम पहूं, क्या हुआ? आई लव यू आई मिस्यों ने ट्रिप हाँ सर, सारे शहर की नाकावंदी कर दी गई है अब वो जादा दूर नहीं भाग सकते अगर वो नाकावंदी के पहले निकल गया हूंगे तो पता नहीं का हूंगे क्या कर रहे हूंगे क्या कर दो सरुष प्रिबग Cand कर दो आई दूए कर दो रहे हाँ सर रहे हुआ कर दो आई आई कर दो आई एट आशा कि आए! 안, एट और भी अपला,ंप जब एब एपला जरु़ कि में आए जरु़ आइ कर दो मेरे साफ जो तो अ तो अकॉझां प्राष कर दो है यह जो सब्सक्राई होगा एक सुछोग मेरे साफ ना प्लेश टोस्क एक सब्सक्टेद कर दो अभर्ण ख खलता हुट्ट खेशल्या जो गॉट्टेद गोर्वा यब लोग नेका बॉल्ट। कैप्टेन? कैप्टेन? कैप्टेन, प्लीज ओपन दोर. डंदरी, सब ठीक तो है. कॉक्पिट का दरवादा खोल! नहीं तो! नाम क्या है आपका? आर के शर्मा. कैप्टेन साहब, शर्मा जी मेरे गन पॉइंट पर है. बच्चे हैं आपके? एक लड़की है. कैप्टेन साहब! शर्मा जी बाल बच्चे वाले हैं, कैप्टेन साहब! क्याप चाहेंगे किम की माद ताप की अजे से हो? साह, साह, प्लीज ओपन दोर! साह, प्लीज! कैप्टेन साहब को शाद तुमारे घरवरो से, कोई हमदर्दी नहीं है! ATC, ATC Mumbai Open Captain, it's hijacked चाहँ है और भी आपकोषी है। कि इंडियन एर्वेस के विमार्ट अबर्यन का अबर्यन हो गया है कि अबर्यन करता विमार्ट अबर्यन करते हैं जैसे पता चलेगा हम आपको बताजेंगे प्लीज आप ऐसे चिला को चैसे होगा कर अबर्यन करेंगे अबर्यन करता शान्तों सेकुरूटियों एक अ करना आप पत्रॉट को कि अपलेन हैंि ऑन हमारे शहर से उड़ा था, जिसले हमारि यह नईतिक जिंबे बापस लाएंगे यह भरुसा कीजिये, एक-एक पैसेंजर को हम दिंदा वापस ले आएंगे इस गंभीर परिसिती पर विचार करने के लिए हम दिल्ली जा रहे हैं और जब वापस लोटेंगे तो आपके सारे सगे संबंदी आपके पास होंगे हम उच्छन देते हैं, ठीक है? जाए इन, जाए महाराश्टा मुझे तो यह भी नहीं पता के यह लोग प्लाइट करके कहां ले गए हैं क्या आपको पता है? आमें भी कहां पता है टेक दा फ्लाइट तो पी ओके नो आए वोंट जब तक मैं इन चार्ज हूं यह फ्लाइट पी ओके नहीं जाएगी आप तो जाएगी कैटेन ज़ेख चलो चलीए पीशे चलीए साब्लों पिछे चलीए तो अचार चलीए पार मैं नहीं आँ हो चालीए लोड़ी है पार मुप चलीए पीचे मपी मेरी डॉल बेट रहे बेटा बेबी रुको बेटा महमम्माद जाओ का है वो मेरी डॉल क्या नाम है तुम्हारा रमीता और तुम्हारी गुडिया का जो जो तुम्हें बताओं मेरी भी एक बेटी है तुम्हारे जितनी कि सलीमा नाम है उसका लेकिन तुम मेरी बेटी नहीं हो बताने बेमे तुम्हें मार सकता हूं जाओ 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 यह यह बतीनू नाम है तुम्हें काम जी प्लेन में जाने वाले हर वेक्टी की चेकिंग करना आपकी स्टाफ में से आखिर में फ्लाइट से कौन उतरता है जी केटरिंग स्टाफ और ज्यादा से ज्यादा मेंटेनस स्टाफ वो कौन करता है नामender काम प्लेन के आने से लेकर प्लेन के जानने तक सब कुछ डी-टेअल में बतािये काम प्लेन के टाइर उनके येल्ट्रिकल पाद्स और एक्राफ मेंटीनेंस इंजिनेर की स्पेशल कमप्लीन को को अर्य इक्टिफाई काना देखो हमें ये तो मालूम है कि हाइजाक करने वाले अपने साथ हत्यार नी ले गये थे लेकिन अब उनके पास हत्यार हैं इसका मतलब ये है कि हत्यार पहले से ही प्लेन में छिपाए गये थे और ये काम वो ही कर सकता है जिसे आते जाते कोई चेक न करें ये सर आपको किसी पर शक है नो सर ये सबी तो पुराने लोग है कि फ्लाइट कितने बज़े टेक आफ लेती है जी सवानों बज़े सर और ग्राउंड स्टाफ कितने बज़े बार जाता है आठ या ज्यादा से ज्यादा सब आठ क्या नम बताय था जी वो नाम सदनन आप मेरे इजद की बाट लगी हुई है जनता मुझसे सवाल पूचेगी अमारी पार्टी से पूचेगी हम सत्ता में आप से पूछने कोई ने आने वाला जाहिए पता कीजे कौन कमीना हमारी पार्टी को गिराने और आर्मारी को बदनाम करने लगा हुआ है को अदेनिफाए कर लियागा गाया यह यह आतंग वादिय जिनक का इक साथी यहाद वे मारा गया जिनका एक इक साथी आट सुपहु ते माही तो ने हम्हारा है वह शर बाने बनाईए जनता को शान रखना तो किसी को भी पकड़िए पकड़िय यह इसी यह आदमी पागले क्या है है हमारे देश का लीडर है सर अभी-अभी ख़बर मिले कि वो लोग प्लेन को प्यों के लेगे हैं सर हम लाख हम हम है सबहाओ प्रुड़ा के यह ऐसे दो खिर झार। झाल झाल कर दोत कि हमार今 म们 कर दो वोज खूछिया ना कर दो ऌज को दो है कि अ प्राइब एाले चाले के तेले कर लिए हाँ प्रुट्किर निए कि अवारा रुनते तो एक में जो रहाँ माजी, तुसी यह थे बैठ जाओ, आओ बैठी प्लीज, कोई गाल नहीं, आजाओ, बैठ जाओ, थेंक यू मसे घ्रावाई, आओ, रहा, करत एक थेच्शा, कोई आओ, आओ, बैठ जुछ दे लुछ, आओ, घ्रावा बेष, दे लिए, कोई, आओ, अओ, 214 00 हम कामियाब रहे असल काम तो अब शिरू होगा जनाब मगर यह आर्मी पोजिशन क्यों ले रही है तुम लोगों की इफाज़त के लिए भारत चुप बैठने वाला नहीं अभी अभी बी टीवी के हवाले से खबर मिली है कि इंडियन एवेज की फ्लाइट आई एट वन सेवन जो मुंबई से काटमांडो जा रही थी सर ये पैसेंजर के लिस्ट है और इसमें उनी पैसेंजर के फोन नमबर और एडरेस लिखे हुए हमें इस बारे में और कोई फुक्ता जानकारी यवी पर प्राप्त नहीं हुई है जैसे हमें खबर बिलेगी हम आपको इसके बारे में इसके बारे में इसके देगी है सदरन्द नौ बज रहे हैं तुम यहां क्या कर रहे हैं नाम सदरन्द डी सदरन्द तुम प्लेन से कब उतरें जी आट बजे तुम नौ पजे उतरें नहीं साब तब तुम नंदनी से बात कर रहे था हैं साब मैं अपने टाइम से उतर रह था साब प्राइम से प्राइम से अज़ित कर रहे हैं बता, बता तो, बता तो, बता तो साव, इसमेरा कोई दोश नहीं, मुझे तो तामबी नहीं बोला था हधियार किसने रखे थे मैंने, मैंने अब बता हूं, तामबी का मिलेगा पता नहीं साव, पता नहीं जुर से रखें किसारा के शोश परा है जुर किसके गहने पर थेया रखी थे प्रेन में बोल अफिसर आर्मी में इतना टाइम नहीं लगता है येस सर आर्मी में हर बात का फैसलब और जल्दी हो जाता है में आए जैसे जैसे खून बहने लगेगा वैसे वैसे आखों के सामने अंधेरा चाने लगेगा जिमाग सुन हो जाएगा और दिल की धड़कन रुखने लगेगी इस खून को रोकने का एक ही तरीका है कि तुम अपनी जुबान को दो वरना तुम्हे कोई नहीं बचा सकता ना मैं ना वो लोग जिन के लिए तुम काम करते हो और ना ही उपर वाला बता दो बता दो स्था पता दो अलियोज प्रोपेसर सत्तन हम तोनों को हार किया था साभ हमारा मुतालबा है के हमारे लीडर बाबा जाहिर को फॉरन रिहा किया जाए और उन्हें इफाज़त के साथ हम तक पहुचाए जाए इस काम के लिए हम 48 घंटे की मौलत देते हैं गरिस मुद्द तक बाबा जाहिर हम तक नहीं पहुचे तो हम हर एक घंटे पर एक-एक मुसाफिरों को मारना शुरू कर देंगे और इन तमाम मौतों की जिम्मेदारी भारतिया हुकूमत की होगी और अगर हम पर हमला करने की कोशिश की गई या बाबा जाहिर को कोई नुक्सान पहुचाया गया तो हम प्लेन के साथ तमाम मुसाफिरों को बंट से उड़ा देंगे सार वेमान में कुल 96 आत्री है और 11 एयरलाइन्स के कर्मचारी है मुंबई एयरपोर्ट पर तो काफी ज्यारा सेक्यूरिटी है फिर भी ये लोग हत्यार प्लेन में कैसे पुचा देते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है सेक्यूरिटी की लापरवाई के सिवा कोई वज़ा ने हो सकती सा कि मैं उन तमाम लोगों से मिलना चाहूंगा जिनका संबंदिस बाबा जाहीर केस से है कि आप फॉरण मीटिंग बुलाइए यस सर कि अब परिजिया के अब जाए देखने हैं इसकी तबिद खराब है दवा ले रहा है इससे में देखता हूँ तो चल अपनी जेगां पर बूब्लम है केपटेन, मुझे बहुन सफवकेशन हो रहा है, मुझे महार निकालो, केपटेन, केपटेन, मुझे महार निकालो ! बच्छ! और कित्त दिन जिएगा! जब वोगे, केप्टेन.. केप्टेन! ये सी वो बुद्ट जो बुद्ट इस पर उंगलियों के निशान नहीं है लगता है हमारे यहां आने की ख़़र पहले से थी किसी को अलो गोर्नल सर्थ बाबा जहर और प्लेन हाईजकर्स के इस केस से समंधि सभी लोगों को डिफेंस मिनिस्टर ने हेटकॉर्टर्स में बलाया है सर्थ और हां वहां एंटेटर्स स्क्वार्ड के इस सीपी को भी साथ ले आना जो इस केस का इंचार्ज है प्राइट शर्थ हम बिल्ली जा रहे हूं अंटे मुझे भूग लगी है रुको बेटा देखते हूं क्या कर सकते हूं पानी पीएगा पानी पीएगा पानी पीएगा पानी जाएगा आणी पीछ वेएगा आणी पीछ हैंगा आणी पीचे आँटी मुझे भूखना ही लागी जनाब मुझे और हुकूमत पाकिस्तान को बेहद अफसोस है कि आपका प्लेन हाईजैक करके हमारे इलाके में उतारा गया है और सुना है शायद दो लोग भी मारे गए हैं आपको इसी सिल्चने में तकलीफ दी है मेरी गवर्मेंट जानना चाहती है कि आपकी सरकार हमारी क्या मदद कर सकती है अल्ला गवा है जनाब हम आपकी हर मुमकिन मदद करने को तयार हैं तो क्या पाकिस्तानी सेना आतंकवादियों पर हमला करके हमारे एक सो साथ यात्रियों और करमचारियों को आजाद करा सकती है हम बिलकुल तयार है जनाब बलके हमारी फौज ने तो उस इलाके को चारों तर्फ से घेर लिया है जहां आपका वो प्लेन उतारा गया था हमारी फौज कभी भी अमला कर सकती है लेकिन उस में एक खत्रा है जनाब खत्रा? कैसा खत्रा? यही कि अगर मुझाहदीन ने मेरा मतलब है कि उन लोगों ने जिन लोगों ने आपके प्लेन पर कबजा किया है प्लेन को बम से उड़ा दिया तो या फिर हमारी फौज की फाइरिंग में आपके लोग कुछ हलाक हो गए तो आप इल्जाम तो हम ही को देंगे ना? इसका मतलब है आप हमारी कोई मदद नहीं करेंगे जनाब मैंने ऐसा तो बिलकुल नहीं कहा यही तो समस्या है आप जो कहते हैं करते नहीं और जो करते हैं वो कहते नहीं हम सब कुछ करने को तयार हैं जनाब लेकिन पाकिस्तानी फाज एक्शन नहीं ले सकते आप कुछ करेंगे नहीं हमें कुछ करने नहीं देंगे तो फिर इस समस्या का हल कैसे निकलेगा? मेरी राय में तो इस समस्या का एक ही हल है आप आवा जहीर को छोड़ दे एक जिन्दगी के लिए एक सो साथ लोगों की जान खत्रे में डालना मुनासिब नहीं है ये मेरी जाती राय है जनाब अब हमें इस बात की आग्या देंगे? के हमारा एक डेलिगेशन आतंक वादियों से बात करने के लिए पाकिस्तान जा सके? डेलिगेशन भेजो ना जनाब, जरूर भेजो, सिर मत्यते लेकिन तीन चार लोग से जादा नहीं होने चाहिए और किसी के पास भी कोई हत्यार नहीं होना चाहिए अल्ला हाफिज जैहिंद सेर्य सब जहिर को छुडाने की साजिश है और ये लोग आतंक वादियों के मदद कर रहे हैं ये बात तो सारी दुनिया जानती है लेकिन सवाल ये है के इस समय क्या एक्शन लिया जाए आक्शन तो बहुत पहले लिया जाना चाहिए था सर अगर हमारी सेना 48 में आक्शन लेती जब कश्मीर पर हमला हुआ था या फिर 65 में या 71 में या फिर आप कारकिल के बक्त तो आतंक पाद और आतंक पादी दोनों कब के ख़दम हो गए होते हमने एक नहीं चार मौके खोए हैं सर और हर मरतबा कमजोर राजनीती को भारतिय सेना की कमजोरी समझ़़ जाता है हमें एक मौका चाहिए सर ताकि हम साबित कर सकें कि हम क्या है और क्या कर सकते हैं करनल अपने सुपिरियर्स के सामने इस तरह बोलने के तुम्हें को है यह दिखा लगी तुम भार जा सुरी साब ठैरो तुम ठीक कहते हो करनल बहुत से लोग हमारी सेनशीलता को हमारी कमजोरी समझते है लेकिन ऐसा नहीं है भारत हमला भी कर सकता है और जीत भी सकता है लेकिन हम उनके शहरों पर बंबारी करके बेगुनाओं को मारना नहीं चाहते बलके नफरत का जो पेड़ उन्होंने उगाया है हम उसे जड़ से उकार प्रिकना चाहते है और पिछले 56 साल से हमारी यही कोशिश रही है और पिछले 56 साल से यह कोशिश कभी काम्याब नहीं हुई सर कभी न कभी तो होगी कभी तो हमारे पडोस में कोई ऐसी सरकार बनेगी जो अपनी आँखों से भारत दुश्मनी की पट्ती उतार कर सच्चाई को देखेगी तब तक नजाने कितने पलेन हैजाक हो चुके होँगे कितने हमले पारलिमेंट और रक्षर धाम पर हो चुके होँगे कितने स्टेट्स कश्मीर बन चुके होँगे कि एक अच्छे कल की उमीद हमारे आज को पर बाद कर रही है सर अरे राम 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 क्या वाशन डिया है वह तुम्हें फॉज में नहीं हमारी पार्टी में होना चीए था लेकिन तुम फॉजी हो ना राजनीति के प्रॉब्लेम्स को नहीं समझ सकते अब देखो हम जाएंगे देलिगेशन में और आतनकबादियों को ऐसे शीषे में उतारेंगे कि हमारे पास एक्सपेरिमेंट करने का वक्त नहीं है सर कि यह लोग करनल मुझे लगता है तो हमारे जहन में कोई प्लान है क्या प्लान है डिफेंस का प्लान से विलियंस के सामने डिसकस नहीं किया जा सकता है प्लीज एक्स्क्यूज उस प्लीज मगन भाई हाँ बोलो मुझे पंद्रा कमेंडोस चाहिए सर फिर फिर हम वही करेंगे जो इस्राइल ने एंटीपी पिकिया था इंजिन एवेस का वेमान जो आतंग पादियों ने बाबल सहीर को आजाद कराने के पांग को लेकर अप्वा किया है इस सिलसले में पांग देनने के भारत की और से चार लोगों का जेलिगेशन पाकिस्तार चाहरा है पानी रख जी लाइए कोई जरूत ने उसे पानी देने की चल्ड़ वह प्रेगनिंट है और उसे पानी की जरूत है कोई नहीं मतलब कोई नहीं जब तक तुम्हारी गवर्मेंट हमारी बात नहीं मानेगी हम भी तुम लोगों की कोई बात नहीं मानेंगे बहादूर हो तो तुम अपनी लड़ाई खुद अपने बल पे लड़ो औरतों और बच्चों को ढाल बना कर क्यों लड़ रहे हो तुम जो कर रहे हो वो बुजदिनों का काम है। बहादूर हो तु जंग में लड़ो। बेगुनाहों को सताने और मारने का नाम जिहाद नहीं है। कप्टेन, जबान रोक अपने स्टाफ की। वरना भरी जवानी में जान से जाएगी साली। थिकी तू बॉलरही है वो ? तू… मुसलमान होकर ऐसी बाते बॉलता है? एक सच्चा मुसलमान हूं इसलिए ऐसे बूल रहा हूं। बगर तुम लोग कता ही सच्चे मुसलमान कहों। क्योंकि इसलाम के तहत पानी पिलाना सबसे बड़े सवाः काम है। मैदान कर्बला याद है और इसलाम ही के तहट और तोर मजलूमों पर हाथ उठाना सबसे बड़ी लानत चनाब इस सकीना का मासूम चहरा याद है अरे तुम तो इसलाम को दी गई एक गाली हो तुम तो इसलाम पर लगे हुए एक धब्बे हो यह जो अपर यह जो कर्रहे हो ना यह तंक यह आगाए यह इसलाम नहीं सिखाता पिकोज तेरोरिजम इस झांथ अशाम तो रुटेटर्ट दी अट्याद है साले मुझे इसलाम सिखाता है मुझे हाः हइग हाइग वह जलिए एजए हाएग तो तो नादू! जानना बार ज्यागा! जानना बार ज्यागा! तो नादू! चैप्टेन चाहते हैं तुम! हा? यह क्या क्या तुम ने? अब कैसी को मारने की जरूत नहीं है भारतिया हुकूमत में हमारी शर्थे मान ली है कल सुबाउन का डेलीकेशन आ रहा हमसे बात करने हैं बाकी सब बात में लाज को यहां से निकल दो करны बाым एत्वाउन कर रहा हम रहा हमसे तो थे रहा हम प्रापन अगर आप में से कोई भी इस मिशन पर नहीं जा रहे हैं, जिसके दौरान अगर हम दुश्मन की जमीन पर शहीद हो गए, तो हमारी लाशों को हमारे देश की मिट्टी भी नसीब नहीं होगी, लेकिन हम काम्याब होंगे, और एक ऐसी मिशाल काइम करेंगे, जिसके बाद हमा जाना जाता हो, तो कमरा छोड़ कर जा सकता है, लेट्स को अभी झाल, जाना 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 पूरी है अब भी इन्होंने डिसाइड किया कि जिस हेलिकॉप्टर से वाबाज नहीं को लाया जाएगा उसे में इंडियार आर्मी के पंद्रा कमांडोस वी छुपे रहेंगे जो मौकाद देखकर आप लोगों पर हमला करेंगे आप लोग सदर्क रहिए और एक बात या झाल मैं अपने दो अपने दोस्त को फोन कराता सर इत्तफाक से तुम्हारा वो तोस्त इस देश का तुश्मने मैंचे प्रुब अपने दोस्त दोस्त करेंगे बाता सर दोस्त पूरी मारा गया दुश्मनों को मालूम पढ़ गया कि वो हमारे लिए काम करता था इसका मतलब है कि इंडियन कमांडोर्स अब अपना प्लान बदल देंगे नो सर्व हम उसी रास्ते से जाएंगे ये मालूम होते हुए भी कि उन्हें अमारे प्लान की पूरी ख़बर है ये सर्व और वो ये भी जानते हैं कि हमें पता चल चुका है कि पूरी ने उन्हें ये इन्फरमिशन दी है और जाहिर है कि अब तक हमने अपना प्लान बदल दिया होगा इसलिए वो ये कभी नहीं सोचेंगे कि हम वही करेंगे जो हम करने वाले थे दुश्मन को कभी पेवकूफ नहीं समझना चाहिए करना हम तो इसकी समझदारी पर भरोसा कर रहे हैं सर मैं जाने के लिए तेयार हूं सर पहली बात आर्मी के ऑपरेशन में सिवलिंस को शामिल तुम कहना क्या चाहते हो मैं उस टीम के साथ जाना चाहता हूं जो आतंग वादियों से बातचीत कर निकले जा रहे हुझे देखते ही वो लोग मुझे पैचान जाएंगे क्योंकि उनका एक साथ ही मेरे हाथों से मरद जा चुका है जाहर है कि वो मुझे इंटेरिगेट कर करें और में उन्हें बता दूंगा तुम उन्हें मिजगाइट करोगे यह सर और यह सब तुम करोगे सर याद मैंने क्या का था यह खेल का मैदान नहीं दिस इस ब्लड़ी बैटल फील्ड याद है सर लेकन आपने यह भी कहा था कि जिंदगी में मौका मिले तो यह ज़रू साबित कर लेना कि तुम कायर नहीं हो आज वो मुझे मिले सर प्लीज यह मुझे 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 बचीनिये कौन है वो आदनी मुंबाई पुलिस एसीपी जैदीप कोई खास वजे आप मुझे परोसा करें सर इस समय सारा देश तुम पर ही तुबरोसा कर रहा है थैंक यू सब यह मिनी कैमरा तुम्हें पहनना है इससे हमें उन लोगों की पोजिशन्स और जोग्रोफी को समझने में मादद मिलेगी पैड़े चेंज चलू सर उने वाली बीवी के लिए जा रहे हो नंदिनी के लिए नहीं सर मा के लिए यह मिट्टी मेरी मा है और इसकी इस्सत खत्रे में है अपना क्याल रखना बिनावर्दी के सिल्यूट नहीं करते हो अफिसर बिनावर्दी कट्रे तर अरे चार उर्स धोल॥ अपड़ कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि यहां से उन्हें कागन एयरपोर्ट ले जाया जा रहा है जहां पर फ्रेस वालों की जाने की मनाई है अर्शाखान पी टीवी की अर्शाखान रसे अर्शा़ोर्ट से अर्शाडा कर अज़िए ब Нач़ में एकाल बेग्याश कि प्रेतले के अर्शाख अर्शार से आंक चकृतसिटीए कि तारी, जाएशयस कृतसी अज़िए कि में ले ज़िए नग्में कि यहागूए, आढूए. कर दो कर दो कर दो कर दो शो हो साखी है कर दो झाल झाल डर तो नहीं लग रहा है पिटा अंकल से कहो कि जिस देश में आप जैसे लोग हो जो अपनी चान की परवाना करते हुए यहां तक आजाए उस देश की बेटी पहन बीवी कोई कभी नहीं डर सकती परोसा रखों कल सुभे तक सब ठीक हुजएगा बेटा अंकल कु बोलो हमें उन पर पूरा भरवसा है आप लोगों को ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है हमें बहुत अफसोस है कि आप लोगों को भारी परेशानियों से गुज़रना पड़ा मैं मैं सरकार से गुजारिश करूंगा कि आपको हरजाना मिले और दूसरी सुविदायें उपलब्द कराई जाएं अब सब कुछ ठीक हो जाएगा मैं जो आया हूं बहुत जल्द आप लोगों को यहां से ले जाओंगा हुँँ मंत्री जी ठीक कह रहे हैं हुँँ मेरी आप से दर्खोस्त है कि जितने भी बेमार बुज़र्ग और बच्चे हैं उन्हें छोड़ दें कि यह नहीं हो सकता कि यह इस बात की जमानत है कि हमारी सभी शर्ते माल ली जाये कि अगर आपको जमाने तीचे यह तो फिर हमारे मंत्री जी है क्या बक्वास करते हो हम यहां बात करने आएं इनकी कैद मेरेने के लिए नहीं आएं कि मंत्री जी बहातुरी दिखाने का और जंता की दिल में बसने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलने वाला तीन महीन बाद इलक्षन है आपकी जीत पक्की होगी अगर मार दे तो कमाले ठीक है बाबार सहीर के दियाई के लिए हम कुछ भी करने को तैयार है कि में आपकी होगी आपकी है कि मंत्री जीन अपने आपको उनके हवाले करके कुछ पैसेंजर्स छुड़ाएं मैं चाहूंगा कि आप पैसेंजर्स को और उन रेड बोर्डी को वापस हिंदुस्तान भेज़ते हैं ठीक है जब तक बाबा सही रिया नहीं होते तब तक आप कुमारे महमान बनकर रहेंगे जब प्रुब दो प्रुब तक रहेंगे नहीं पुड़ाई नहीं पॉर मुड़ें जो अईखता है कि अफ़ाहर करता की भारत सरकारे मांक स्विकार कर ली है और वाबा जहीर को रहा किया जा रहा है कल सुगों उन्हें किसी भी वक्त हुप मिलिटरी एरिया से पाकिस्तान ओक्युपाइड कश्मीर के लिए रवाना किया जाएगा कि अ! कि स्वाना किस्तान ओक्युपाइड कर लाबा किस्तान ओक्युपाइड को रहा है कि या बता सकते कि उन बेगुना पैसेंजर्स की गलती कि है जिने आप लोगों ने होस्टिश बना रखा है उनकी गलती यह है कि वो भारतिये हैं क्या गेरेंटी है कि हिंदुस्तान सरकर आपको यह देश छोड़ पर जाने देगी यह सवाल आप मुझे नहीं अपनी गॉव्मेंट से पूछिए इन्हें बताते क्यों नहीं कर्नल कि तुम्हारा देश तुम्हारी गॉव्मेंट हमारे सामने सर जुका चुकी है बिख चुकी है वी वर हेल्ड बाइ इंडियन्स टु हाईजेक दा प्लेन सौ करोड की आबादी वाले भूखे नंगे लोग हो तुम्हारे चार सिपाही तुम्हारी पारलियमेंट तक पहुच गए थे और अब देखना हमारी पूरी फौज अंदर तक घुसाएगी अपने मुलक को अपनी मागा दर्जा देते हो ना तुम उसकी चाती से उसका दामन खीच कर तुम सबका सर शर्म से नहीं जुकाया अप जाहीर खान भीग में मिले देश और दान में मिले हत्यारों के दम पर इतना फौकना ठीक नहीं काहिरों की तरह मंदिरों और मस्चितों में खुसकर और और पच्छों को मारते हो अब तक सिंदा हो क्यूंके हमारी सरकार ने हमें रोक रखाए जिस दिन जंग का एलान हो गया अंदर खुसकर मारेंगे हमारा एक एक जवान तुमारी नपुनसक फोच पर भारी पड़ेगा कि इन जवानों की बात करता है कानल उन जवानों की जिनने हमने कारगिल में चुहों की तरह मारा था अगर तेरी एक उत्ते आसपास नहीं होते तो तुझे भी यहीं दफ्रिकर देता तुझे भी तुझे भारा क्ट अवानों की जवानों की बात करता थारा थास है प्रुब झाल, झाल, लग झाल, झाल, झाल चाल तास ङाल एतारप पन कज़नां इतार प्रचान माटना इडिर अरप पन कर Cait कर हो भांट कातना हमारे देश में कुट्टों को चांद से मारने की परमिशन नहीं है तेरी जमीन पर आके तुझे मारूंगा टेक इम अवे चल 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 टक्निकी खराबी के लिए हम आपसे माफी चाहते हैं अभी आपने देखा बाबल जहीर को सही सलामत बिल्डिंग के अंदर ले जाया जा रहा है कुछ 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 एक पुलिस वाले को इतना एहम काम कैसे दे दिया? उसे अम्मन का शफिर पना अंकर भीच दिया हराम खुर? तुने ही मेरे भाई कुमारा था ना? कैमेरा? खुदा कसम मुझे तो पहले से ही अंदागा था कि ये एक जासूस है हमारी पोजेशन्स और तयारी की सारी खबर तुश्मन तरह कोच चुके काट के भैक दू साले जली हरो इनका मनसूबा क्या है? पहले ये मालूं किया जाना बहुत ज़रूरी है पहले जाना बलिफ और गणाद कि अंधेशन्स एक का जा प्यानन दूए टाइगर झालिंग ब्राव ब्रावो मूँ परवर्डू हेलो सुवेदा हमारे उपर काफिरों ने हमला कर दिया है और उनकी तरफ से कुछ हरकते भी हो रही है हेलो नूर काफिरों को मूँ तोर जवाद दो और किसी भी हालत में अपनी पोस्ट मत छोड़ना हेलो विसी एक्स मैसेच फोर टाइगर ओवाँ अब शाली मार के नदीख है और दुश्मन की पोस्ट तर्किस दोस्ट मीटर पर है हम हमले के लिए तयार है और पर अटाइक ओवाँ पूल क्या प्लान है तुम लोगों का बोल मारना बंद कुर गया तो पताऊंका ना भी इंडीन रेस्क्यू टीम कारादर्थियागी कम बाक परस सर कम बाक, कोवर एन आउट मुव बाक कम आउन पास, मुव बाक जूट बोल रहा है ये ये इतनी आसानी से बोलने वालों में से नहीं है बोल, बोल रुको ये सही कह रहा है भारतिय फौज ने काराधार के और से हमला बोल दिया है ये सही कह बाहां रच जूब ऑ़त寶ब रहां ये सरफ घप आइ प्रिश्मा पूलिंग जनाप, अभी अभी वावा जहीर का हेलिकॉप्टर पाकिस्तान की तरफ ताक्दिल होता देखा गया है मुबार कुछना, ओर रेनाओ। सिंदेशर एंदेशर प्रुप्टर करेंगीॉ पारियो मुद्वेप्स जायो रुख जाओ। पहले प्लेशा आर मेरे आपतम ही छोड़ो छोड़ो फिर मैं एसे छोड़ूंगा। शायद तु यह भूल गया यह तेरी नहीं मेरी जमीन है और यहां कुट्टों को मारने की परमिशन है आदेरी जमीन है बादेरी जमीन है यहां कुट्टों की परमिशन है प्रेवते माधते लाटे लगते वघ्द यर वाइ वजद वजद वेगता वजद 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 वजडर अब च्ता cevा प्यर्त के ऱट junior कराईखको अजर्द करण आञ क्याृ पर क्या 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 तूने का था ना, तेरी जमीन पर कुट्टों को मारने की परमिशन है कि ह। परसे समी के भी टो सकते बग को है कि बगता अजुर भी बगता है कि आएकल पारी वहाँ झाल उटे खोふोडूखए जी फुद जयाओए युट बहलों ये बहलों करो'M वो है дуже आपिघन झाल कर दो एक है तो जुद एट लिए कर दार लेगड़ एक है और अटार च्री ने वन युड़ वार बुड़ व्ड़वकश लुर जाजब और उड़े हुआर झालो चालो मैंक सुर्च वोगर प्याहान trzy चारे, पिस र다 enrichे, अपक demand सब्सक्राइ रहात जडिश नीडिए कर देडिए से लिया अजहीं सब्सक्राइब भंश अजए जडिए । झाहा हाँ प्रिए्ट इज मों आधियों कि शड़ उप्रेशो है 0 अब इनका क्या करें? करना क्या है? वापस लेके जाएंगे तो फिर एसे छुडाने के लिए चार हिजड़े खड़े हो जाएंगे आतंक फैलाएंगे फिर से पार्लिमेंट पर अटाइक होगा फिर कोई प्लेन हाइचेक होगा वैसे भी यही रहना चाहता था ना? यही छोड़ दें? छोड़ देते हूं अभी अभी समाचार मिला है कि इंडिया ने एवेस की उड़ान आईए आठ एक साथ जिसे अपहरन करता पीयों के ले गए थे उसे छुड़ा लिया गया है इस ऑपरेशन में पंद्रा आतंक वादी मारे गये हैं जिनमें उनका लीडर बाबल जहीर भी शामिल मैं भारत के प्रथाल मंत्री ने अपने बहादूर सिपाहियों को बढ़ाई दी है हमेरे से ह्वाय अड़े मर्दख के लिकेरी तारोग में बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम वाटे मातरम